हाँ जी, देखिएगा, आज जो हम टॉपिक अपना स्टार्ट करने जा रहे हैं, जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर भी देख रहे हैं, calendar. तो आइए टाइप वन सबसे पहले हम इसका इंट्रोडक्शन लेते हैं। स्टेप बाय स्टेप इस चैप्टर को हम सीखेंगे, समझेंगे। बहुत स्मूथली आप इस चैप्टर में हर एक क्वेश्चन का आप आंसर बहुत ईजिली और कम टाइम में आप जो है दे पाएंगे। तो आइए टाइप वन कुछ बेसिक पॉइंट है, पहले हम उसको समझ लेते हैं। सबसे पहले आप जो है डेज को ऐड करना सीखें। जनरली इस चैप्टर को करवाते टाइम पर मैंने स्टूडेंट्स को देखा है कि स्टूडेंट डेज को जो है गलत तरीके से ऐड करते हैं, इसलिए मैंने सबसे पहले इंट्रोडक्शन में आपको यही सिखाऊंगा कि डेज को हम ऐड कैसे करते हैं। एग्जाम्पल के लिए समझिएगा, अगर मुझे यहाँ से तीन स्टेप आगे लेना है तो मैं ऐसे नहीं कर बोलूँगा कि एक, ये नहीं हुआ मेरा। अगर मैं एक स्टेप ले लूँगा, जब मैं काउंट करूँगा ये एक हुआ है, ठीक है, दो एंड तीन। कई बार लोग कितने साल के हो गए इसको गिनने में भी गलती कर देते हैं। अगर आपका बर्थ जो 95 का है तो फिर आप 95 को एक साल कंसिडर कर लेते हो, जबकि आप एक साल होंगे कब, 96 में। न-, जन्म होते ही आप एक साल के नहीं हुए हैं। 95 में अगर आपका बर्थ है तो 96 में उसी डेट को जब आएंगे तब आपका एक साल होगा। मेरी बात समझ रहे हैं? तो काउंटिंग में बच्चे प्रॉब्लम करते हैं। थर्सडे में तीन दिन अगर ऐड करने की मैं बात करूं तो बच्चा ये कर लेता है थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे। गलत है। थर्सडे में तीन दिन अगर आपको ऐड करना है तो फ्राइडे, सैटरडे एंड संडे। मेरी बात समझे या नहीं समझे? तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर अवेयर कर रहा हूँ कि चीज़ों को आपने ऐड किस तरीके से करना है। क्लियर है? आगे बढ़े तो यहाँ पर आपके पास में, आ, थर्सडे में तीन दिन ऐड करना है, तो आप जो है काउंट कहाँ से करोगे, यहाँ से, फ्राइडे, सैटरडे एंड संडे। अब बात करते हैं मंथ की। तो अब मंथ में आप तीस दिन का महीना भी आपने देखा है, आपने उनतीस दिन का महीना भी देखा है, इकतीस दिन का महीना भी और अट्ठाईस दिन का भी महीना होता है। तो मंथ में इस तरीके के जो है चार तरीके के जो है नंबर ऑफ डेज इतने रहते हैं। अब सवाल ये है कि हमें पता कैसे चलेगा कि किस मंथ में कितने दिन हैं। जनरली तो अभी तक तो हम calendar को देख करके पता लगता है कि अच्छा ये महीना है इकतीस का है, या ये महीना है तीस का है, या ये महीना है तो अट्ठाईस का, और ये महीना है तो ये उनतीस का है। जनरली calendar पे डिपेंड रहते हैं हम, बट आपके सामने calendar तो होगा नहीं पेपर में कि आपको खुद ही calendar बनना पड़ेगा पेपर में। तो अब सवाल यह है कि आपको कैसे पता लगेगा कि कौन सा महीना कितने दिन का है। सबसे पहले अगर मैं बात करूं अट्ठाईस और उनतीस की और एक तीस और इकतीस की, तो आप देखेंगे अगर आप अपने पंच पे काउंट करेंगे ना, जनरली अगर आपको याद नहीं भी है तो अगर आप अपने पंच पे काउंट करेंगे तो जो ये उभरा हुआ हिस्सा है जो पंच का आपका, ये जो ऊपर वाला हिस्सा है, ठीक है ना, ये पंच का, ये आपका इकतीस को रिप्रेजेंट करेगा और जो अंदर का हिस्सा है ये तीस को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है। तो जनवरी कहाँ पर आया इकतीस, फरवरी, फरवरी छोड़ दो अट्ठाईस से उनतीस होता है, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, फिर रिवर्स मत आना, फिर दोबारा यहाँ से करना शुरू। अगस्त, ध्यान रखना, जुलाई और अगस्त दो कंसेक्यूटिव मंथ ऐसे हैं जो कि लगातार आने के बाद भी इकतीस इकतीस के रहते हैं, नहीं तो चलता रहता है तीस इकतीस तीस इकतीस। बट जुलाई और अगस्त दो कंसेक्यूटिव ऐसे मंथ हैं, कई बार मिस्टेक कर देता है बच्चा कि जुलाई को इकतीस कह रहा है तो फिर अगस्त को वो तीस लिख रहा है, क्योंकि उसको मालूम है कि इकतीस के बाद तीस का महीना होता है। लेकिन यहाँ गलती करता है, जबकि जुलाई के बाद अगस्त, जुलाई अगर इकतीस का तो अगस्त भी यहाँ पर इकतीस का ही मिलता है। दूसरा, दिसंबर और जनवरी में भी ऐसा देखने को मिलता है। दिसंबर आपका अगर इकतीस का है, दिसंबर इकतीस का अगर वाली बात है नहीं, दिसंबर इकतीस का है तो आपको बैक टू बैक जनवरी भी आपको इकतीस दिन का ही नजर आता है। तो बच्चा कई बार कैलकुलेशन में कहाँ मिस्टेक कर रहा है, देख पा रहा हूँ मैं कि जब वो जुलाई तीस का कंसीडर कर रहा है तो अगस्त वो इकतीस का, या जुलाई अगर उसको पता है कि इकतीस का है तो फिर सोच रहा है अगस्त तो तीस का ही होगा ना, नहीं, दोनों ही इकतीस के होते हैं, दिसंबर जनवरी दोनों ही इकतीस के होते हैं। ये बात समझे नहीं समझे? तो बताइए जरा, कंसेक्यूटिव मंथ कौन से हैं जिसमें इकतीस इकतीस दिन होते हैं? जुलाई, अगस्त, दिसंबर और जनवरी। ठीक है, तो सबसे पहले आपको ये पता लगा, सबसे पहले आपको ये पता लगा, पीछे आके खड़े हो जाइए। सबसे पहले आपको ये पता लगा कि कौन सा महीना तीस का है और कौन सा महीना इकतीस का है। कर सकते हैं जी इसको। अब सवाल आते हैं, ये कैसे पता लगेगा कौन सा महीना उनतीस का है और कौन सा महीना अट्ठाईस का है, ये हमें पता कैसे लगेगा? तो एक तो सबसे पहले आप इस बात को अच्छे से जानते हैं, समझते हैं कि सिर्फ फरवरी का मंथ ऐसा है जिसमें कि अट्ठाईस से उनतीस होता है, किसी और महीने में जाने की जरूरत नहीं है उनतीस अट्ठाईस ढूंढने के लिए। अब सवाल यह कि फरवरी में हमें कैसे मालूम पड़ेगा कौन सा फैब जो है हमारा अट्ठाईस का है और कौन सा फैब हमारा उनतीस का है। तो आप देखिएगा, आपके ईयर पे डिपेंड करता है ये। ईयर में एक ईयर आपका ऐसा होता है, एक साल ऐसा होता है जिसके डिजिट को अगर आप चार से डिवाइड करेंगे, जिसके डिजिट को चार से डिवाइड करेंगे तो पूर्णतया भाग हो जाएगा, पॉइंट में नहीं आएगा। तो ऐसे ईयर जिसको हम चार से डिवाइड करते हैं और वो कंप्लीटली डिवाइड हो जाता है, एग्जाम्पल के 2016, चार से डिवाइड करोगे तो पूरा पूरा कट जाएगा। ठीक है, मैं लिख के दिखा रहा हूँ, 2016, 2020, 2024, 2028। अगर आप इनको चार से डिवाइड करोगे, और भी हो सकते हैं कोई सा भी ईयर, इनको अगर आप चार से डिवाइड करोगे तो ये कंप्लीटली डिवाइड हो रहे हैं। ये क्या हो रहे हैं? कंप्लीटली डिवाइड हो रहे हैं। अगर आप इसको चार से डिवाइड करेंगे तो ये चार से क्या हो रहा है? कंप्लीटली डिवाइड हो जाएगा। समझे नहीं समझे आप? तो यहाँ पर इसका मतलब है कि ऐसे ईयर जो चार से कंप्लीटली डिवाइड हो रहे हैं, इन ईयर को हम बोलते हैं लीप ईयर।
ठीक है। और जो लीप ईयर होते हैं उसमें ये देखने को मिलता है कि जो फरवरी का मंथ है उसमें उनतीस दिन होंगे, और लीप ईयर हर चार साल में आता है एक बार, ठीक है। जैसे कि आपके 2016 में आया तो 2020 में, उसके बाद 24 में, 28 में, चार चार साल में लीप ईयर चलता है। तो पहले पता लगा लीप ईयर आप कैसे पहचानेंगे कि कौन सा साल लीप ईयर है या नहीं है। उस साल को, उस वर्ष को चार से भाग करेंगे, और चार से भाग करने का जो नियम है वो ये है कि अगर आखिरी का दो डिजिट चार से भाग हो रहा है तो मतलब कंप्लीट नंबर भी चार से भाग हो जाएगा। तो पूरा का पूरा भाग करने में मत लगना। अगर चार से चेक करना है डिवाइड होगा ही नहीं होगा तो लास्ट के दो डिजिट को आपको चेक करना होगा, ठीक है। उन्नीस सौ छियानवे क्या ये लीप ईयर है या नहीं है, तो बस लास्ट के दो डिजिट को चेक कर लेंगे अगर आप, तो ये डिवाइड हो रहा है तो हाँ ये भी लीप ईयर है। मेरी बात समझे, क्लियर है? तो ये बात क्लियर आपको हुई क्या कि वो ईयर जो फोर से कंप्लीटली डिवाइड हो जाए वो लीप ईयर है, उसमें फरवरी का मंथ उनतीस का नज़र आएगा, उनतीस दिन का नज़र आएगा, ट्वेंटी नाइन डेज़ का आएगा। और बाकी वो ईयर जो कि लीप ईयर नहीं है, जो कि चार से डिवाइड नहीं हो रहे हैं, उस ईयर को मैं नॉर्मल ईयर बोलूँगा, जिसमें फरवरी हमारे अट्ठाईस दिन के होंगे। जैसे अभी आप देख लो दो हज़ार बाईस, तो अगर आप इसको चार से भाग करेंगे तो पूरा भाग नहीं होगा, नॉर्मल ईयर है। तो ये यहाँ पर इसलिए फरवरी का महीना जो है दो हज़ार बाईस में हमारा अट्ठाईस का गया था, तेईस में भी अट्ठाईस का ही जाएगा। दो हज़ार चौबीस जो आएगा ना उसमें फरवरी आपको उनतीस दिन का देखने को मिलेगा। बात समझे या नहीं समझे, क्लियर है? तो हर चार साल का लीप ईयर आता है। तो यहाँ पर मैंने यही बताया कि अगर मैं डेज़ की बात करूँ तो आपके पास में थर्टी डेज़ के भी मंथ होते हैं, थर्टी वन डेज़ के भी मंथ होते हैं, ट्वेंटी नाइन डेज़ के मंथ होते हैं, ट्वेंटी एट डेज़ के भी मंथ होते हैं। बात करता हूँ यहाँ पर मैं ईयर की, तो दो तरह के ईयर होते हैं, एक लीप ईयर और एक नॉर्मल ईयर। नॉर्मल ईयर में तो फैब आपको ट्वेंटी एट डेज़ का होता है, और लीप ईयर में जो आपको फैब मैंने बताया वो कितने दिन का होता है, वो ट्वेंटी नाइन डेज़ का होता है। ये बात समझ में आपको आई या नहीं आई? अच्छा, येलो पे दिख नहीं रहा बिल्कुल भी वाइट। इस पे कितने का होता है? ट्वेंटी नाइन डेज का होता है। क्लियर है जी? कोई डाउट किसी को? तो यहाँ तक सबको क्लियर है ना अच्छे से? चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब यहाँ पर क्या देखने को आपको मिल रहा है? सबसे पहले हाँ जी, तो क्या कह रहा है, चार से डिवाइड करना है, अगर पूरा डिवाइड हो जाए तो ईयर लीप ईयर है, अगर नहीं हो तो वह नॉर्मल ईयर है, ठीक है। बट अगर सेंचुरी हो, सेंचुरी किसे कहते हैं? सेंचुरी का मतलब होता है किसी भी संख्या के लास्ट का दो डिजिट जीरो हो, उसे सेंचुरी कहते हैं। आखिरी के दो अंक क्या हो, जीरो हो, तो वो हमारा सेंचुरीज होता है। तो अब आप ईयर को देख करके पहचान सकते हो ये सेंचुरीज है या नहीं है। सोलह सौ, सत्रह सौ, अठारह सौ, उन्नीस सौ, दो हज़ार, अब ये होता ना दो हज़ार में तीन जीरो है, लास्ट के दो डिजिट जीरो है या नहीं है, बस सेंचुरीज है, ठीक है। चौबीस सौ, ये सारे सारे क्या होंगे, ये सेंचुरीज होंगे, ठीक है। इक्कीस सौ, इक्कीस सौ जिसमें कि ना हम लोग होंगे यहाँ पे जो भी आज ज्ञान ले रहे हैं, ज्ञान बांट रहे हैं, और ना हमारी ये समस्या होंगी जो आज लेके बैठे हैं, या जो हम कामयाब हो गए हैं तो ना इसका कोई खुशी होगा। तो बात कर रहा हूँ मैं इक्कीस सौ की, तो वो भी हमारा क्या है, एक सेंचुरी है। समय आया नहीं आया? अपने आप को ये बात है ना याद दिलाते रहना चाहिए हमेशा, तो है ना एक लाइफ में सेटिस्फेक्शन भी आएगा, एक स्टेबिलिटी भी आएगा। हाँ, हंड्रेड ईयर की होती है। तो यहाँ पर आपकी जिसके लास्ट के दो डिजिट आपके जीरो होंगे ना, वो हमारी सेंचुरीज होगी, ठीक है। क्लियर है? आगे बढ़े। हाँ जी, देखिएगा, तो यहाँ पर जैसे कि हमारे पास में बताइए सेंचुरीज है या नहीं है? है सेंचुरीज है या नहीं है? ये सेंचुरीज नहीं है, क्योंकि यहाँ पे चार से डिवाइड करके चेक करा करो, ये सेंचुरीज है या नहीं है, तो ये भी चार से चेक करोगे। जो सेंचुरीज होता है ना उसको चार से चेक नहीं करते लीप ईयर के लिए, उसको चार सौ से चेक करते हैं, समझे? तो सेंचुरीज जो होगा उसको चार सौ से चेक करना आप, अगर वो चार सौ से डिवाइड कंप्लीट हो गया तब वो सेंचुरीज वाला ईयर है, वो लीप ईयर है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं शुरुआत के अगर दौर की बात करूं, ठीक है ना, क्लियर है, calendar की बात करूं, जैसे कि शुरू में ऐसे भी आएगा ना कि एक तारीख पहला महीना सन एक रहा होगा या नहीं रहा होगा, कोई बहुत पुरानी बात नहीं है यार, ये तो अभी की बात है, ठीक है ना। पुरानी बात तो सनातन धर्म के जो calendar होते हैं उसमें बात होती है, है ना, पाँच हज़ार साल पहले, दस हज़ार साल पहले, वो होती है पुरानी बात। ये तो लेटेस्ट calendar है, ये लेटेस्ट लोगों की चीज़ है। तो यहाँ पर जैसे सौ रहा होगा आपके पास में, अगर मैं सौ की बात करता हूँ तो अगर आप चार से डिवाइड कर बैठोगे इसको चेक करने के लिए लीप ईयर है या नहीं है, और आपका ये डिवाइड हो भी रहा है तो आप बोल दोगे यस लीप ईयर है। गलत आपने कहा, क्योंकि सेंचुरीज में मैंने चार से चेक करने के लिए नहीं कहा, सेंचुरीज में मैंने आपको चार सौ से चेक करने के लिए कहा है। मेरी बात समझे या नहीं समझे आप? क्लियर है? तो इसलिए कभी सेंचुरीज देखने को मिले ना तो यहाँ पर किससे आप डिवाइड करेंगे, यहाँ पर फोर हंड्रेड से डिवाइड करेंगे, ठीक है। जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं उन्नीस सौ तो चार सौ से डिवाइड करेंगे, तो क्या चार सौ से डिवाइड हो रहा है ये पूरा कंप्लीटली?
400 डिवाइड नहीं हो रहा है, लीप ईयर, ठीक है ना। और 1800 को 400 डिवाइड करेंगे तो होगा? नहीं होगा, दोनों लीप ईयर नहीं है, ध्यान रखना, लीप ईयर लिखा हुआ है, दोनों को दोनों लीप ईयर नहीं है। मेरी बात समझे ही नहीं समझे? क्लियर है? अब बात करते हैं 2016 को 4 से डिवाइड करोगे तो ये लीप ईयर है, ये है, इसको ये लीप ईयर है, ये भी लीप ईयर है। मेरी बात समझे ही नहीं समझे? क्लियर है? हाँ जी, तो कौन सा महीना कितने दिन का होता है वो आपके सामने है, याद रट्टा मारने की जरूरत नहीं, जो मैंने आपको तरीका बताया उस तरीके से आप इस चीज़ को आइडेंटिफाई कर लें। जो आप एक बार पता कर लेंगे उसका तो सारा आपका चलता रहेगा। अब एक छोटे से सवाल कुछ लेते हैं टाइप टू पार्ट ए पे, फिर आगे धीरे धीरे कॉन्सेप्ट बढ़ाएंगे जैसे टाइप हमारा आगे बढ़ता चला जाएगा। निम्न में से कौन सा लीप ईयर है? Which of the following are leap year. पहले जो मैंने आपको ईयर्स दिए हुए हैं, ये नॉर्मल ईयर्स दिए हुए, ये जो ईयर दिए हुए हैं ये सेंचुरीज दिए हुए हैं या फिर नॉर्मल। तो यहाँ पे चेक किससे करोगे? चार से। तो चार से चेक करोगे, बस लास्ट के दो डिजिट चेक कर लो, क्या डिवाइड हो जाएगा कंप्लीटली? नहीं, तो ये लीप ईयर नहीं है। लास्ट के दो डिजिट चेक करो, क्या डिवाइड हो गया? लीप ईयर नहीं है। लास्ट के दो डिजिट चेक करो, डिवाइड हो गया, तो ये लीप ईयर है। ठीक है, यहाँ भी चेक करोगे तो ये लीप ईयर नहीं है। तो पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा लीप ईयर है, तो इसका आंसर क्या दोगे आप? सी इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है भैया, समझ में आया या नहीं आया? आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? Which of the following is a leap year. अब इस बार जो आप अपने ईयर्स को देख रहे हो वो ईयर्स क्या है? सेंचुरीज हैं। तो यहाँ चार से चेक करने की भूल मत करना, इसमें आप चार सौ से चेक करते हैं, तो आप जो चार सौ से पूरा भाग हो जाए वही लीप ईयर है। भाग हो गया ये? नहीं। ये आप चेक करेंगे चार सौ से कंप्लीट डिवाइड हो गया, तो ये भी नहीं है। और ये चेक करेंगे कि चार सौ से कंप्लीट डिवाइड हो रहा है आपका, ये भी नहीं है। और ये चेक करेंगे चार सौ से कंप्लीट डिवाइड होगा आपका, तो ये हमारा क्या है? ये हमारा लीप ईयर है। मेरी बात समझे या नहीं समझे? समझिए भैया, ठीक है। Which of the following are leap years, ठीक है। अब बात करते हैं 2014, 2600, 2024 और 1900। अब यहां पर आप इनमें से कौन सा लीप ईयर है, तो इसको चेक किससे करोगे? डिवाइड होगा? नहीं, ये लीप ईयर तो नहीं है। इसको चेक किससे करेंगे? चार से, चार सौ से, तो लीप ईयर नहीं है। इसको चेक किससे करेंगे? चार से, तो लीप ईयर है। इसको चेक किससे करेंगे? चार सौ से, तो लीप ईयर नहीं है। तो कौन सा आंसर हमारा? सी हमारा करेक्ट आंसर है। ये समझ में आपको आया नहीं आया? कब चार से चेक करके बताना है, कब चार सौ से चेक करके बताना है। ठीक है जी, क्लियर है।
अब बच्चे कई बार एक्साइटमेंट में गलती कर बैठते हैं, which of the following is not a leap year, ये पूछ रहा है आपसे। तो ये बच्चा ना कई बार नॉट नहीं पढ़ता, ठीक है, तो पेपर में ध्यान से पढ़ा करो, दो चार सवाल तो ऐसे ही गलत कर देते हो। आपने क्या करा, इसको चार से डिवाइड करा और चार से डिवाइड भी हो गया और आपने ए ऑप्शन मार्क भी कर दिया, भैया ये लीप ईयर है। पर सवाल ये नहीं पूछ रहा कौन सा लीप ईयर है, सवाल पूछ रहा है कौन सा लीप ईयर नहीं है। तो इसका ध्यान से आप एक बार सवाल पर नजर जरूर डाला करें। यहाँ चेक किस पे करोगे, चार सौ से, तो ये भी लीप ईयर है। यहाँ चेक किससे करोगे, चार से, तो ये भी लीप ईयर है। यहाँ चेक किससे करोगे, चार सौ से, तो ये लीप ईयर नहीं है, तो डी इसका करेक्ट आंसर है। आप सबसे पहले बताइए ऑप्शंस को देख करके आप चेक कर करके बता सकते हो कौन सा लीप ईयर है, कौन सा ईयर और कौन सा ईयर लीप ईयर नहीं है। ठीक है जी, हाँ जी। सबसे पहले हम कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश कर रहे हैं कि एक गेम की तरह मैं आपको समझा रहा हूँ। इसका आप calendar में जो है कॉन्सेप्ट के लिए इसका यूज़ करेंगे हम। एक गेम समझाना था तो मैंने कुछ इस तरीके से चीज़ें लिख दी हैं। पहले इसको समझ लेते हैं हम, उसके बाद फिर मैं अपने कॉन्सेप्ट पे उतरूँगा और वहाँ से कॉन्सेप्ट को हम बिल्ड करेंगे। ठीक है, चलिए बात करते हैं हम इसके ऊपर। तो एक गेम खेल रहे हैं भैया, calendar को रोक दीजिए थोड़ी देर के लिए, विराम अवस्था में डालते हैं calendar के चैप्टर को और हम इस गेम को पार्टिसिपेट करते हैं। इस गेम में कुछ सवाल पूछेंगे, उसका आप आंसर करना। तो यहाँ पर आप देखिएगा कि मैंने कुछ यहाँ पर नंबर्स डाले हैं, कुछ स्टेप्स हैं, one two three four five six seven eight nine और सो ऑन, ये नंबर आगे ऐसे ही कंटिन्यू चलता रहेगा, दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह अठारह उन्नीस बीस, इन्फिनिटी तक नंबर है। ठीक है, और फर्स्ट पे आ, कौन सा कलर है, रेड, एंड सेकंड पे कौन सा है, ग्रीन, और थर्ड पे येलो, और फोर पे क्या है, पिंक। फिफ्थ पे कौन सा कलर है, रेड, और आपका सिक्स पे कौन सा कलर है, और सेवन पे, एट पे, तो नाइन पे कौन सा है। तो आप एक चीज देख रहे हो, कुछ चीज ऑब्जर्व किया आपने कि चार ही कलर डिफरेंट है, है ना, चार ही कलर आपके, सॉरी, चार ही कलर आपके क्या है, डिफरेंट है। ठीक है जी, चार कलर आपके डिफरेंट है। उसके बाद क्या हो रहा है, वही चार कलरों की वापस रिपीटेशन हुई, वापस वही सेट रिपीट घूम करके आया घड़ी की तरह। जैसे एक से लेके बारह के बाद आपके फिर वही नंबर घूमता है घड़ी में, एक से बारह, एक से बारह, है ना। बात समझे या नहीं समझे? अब घड़ी लेकर के आए, एक से बारह हो गया, अब क्या घड़ी चेंज करोगे? बारह बजे घड़ी खत्म हो गई है, या वही वापस घूमेगा, एक दो तीन चार पाँच वही घूमेगा। ये एक उसी तरीके से घड़ी की तरह ही है, समझे? तो यहाँ पर आपसे मैं कुछ सवाल पूछ रहा हूँ, आप बताओ तीसरे स्टेप पे क्या है?
येलो। अब बताओ छठे स्टेप पे क्या है? बताओ नौवें स्टेप पे क्या है? बता पा रहे हो? हर चार के बाद रिपीट हो रहा है। अब मुझे ये जानना है कि इक्कीसवें स्टेप पे क्या है, ट्वेंटी फर्स्ट स्टेप पे क्या मिलेगा। अब ट्वेंटी फर्स्ट स्टेप, स्टेप पे जाना है अगर आपको है तो आप कैसे अपनी बुद्धि का प्रयोग कर सकते हैं? चौथे पे पी, फिर अगले चार पे वापस पी पे पहुंच जाऊंगा, आठवें पे पी, बारहवें पे पी, सोलहवें पे फिर पी आ जाएगा, बीसवें फिर पी आ जाएगा, इक्कीसवें पर फिर आने के लिए यहाँ आना पड़ेगा, है ना। तो क्या बोलोगे आप? रेड। समझे या नहीं समझे? क्लियर है? तो इक्कीसवें पे क्या होगा आपका? रेड। समझे या नहीं समझे? अगर मैं आपसे छोटा सवाल पूछ लूँ, आपसे पूछता हूँ तो अठारहवें पे क्या होगा, तो आपको मालूम है चौ-, चौथे पे क्या मिला? पिंक। आठवें पे, आठवें पे क्या मिलेगा? पिंक। बारहवें पे, चार के बाद तो रिपीट ही हो रहा है ना, तो बारहवें पिंक, सोलह पे पिंक, सत्रह अठारह, सत्रह अठारह के लिए दोबारा आपको यहाँ पर आना पड़ेगा, सत्रह अठारह, तो क्या मिलेगा आपको? ग्रीन। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है? अब मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ, जरा मुझे बता दो तैंतीसवें नंबर पे क्या मिलेगा? रेड, क्योंकि तैंतीसवें नंबर पे, थर्टी थ्री पे, क्योंकि बत्तीस तक तो वापस आपका कहाँ जाएगा? पिंक पे, और फिर तैंतीस के लिए एक स्टेप वापस लेना पड़ेगा, उसको स्टार्ट करना पड़ेगा, तो रेड आएगा। समझे या नहीं समझे? या गिनना पड़ेगा उंगली पे, या ऐसे बता दोगे? बता दोगे आप ऐसे? तो चलो फिर बता दो मुझे तीसवें नंबर पे क्या होगा, थर्टी प्लेस पे, क्योंकि अट्ठाईस तक तो वही रहने वाला है, फिर एक और दो वापस उनतीस तीस एक से स्टार्ट होगा, तो क्या होगा? ग्रीन। मेरा कहने का मतलब क्या है, जनरली आप क्या कर रहे हो जरा कंसेप्ट समझिएगा, इतना बताने की जरूरत थी भी नहीं, इसके बिना भी चैप्टर को समझाया जा सकता था, बट थोड़ा सेटिस्फेक्शन के लिए थोड़ी बातें चर्चा में लेकर आया हूँ। जनरली क्या हुआ, मैंने पूछा इक्कीसवें स्टेप पे क्या है, तो आपको मालूम है चार के बाद रिपीट हो रहा है, तो आप चार से भाग करेंगे, तो चार चार के बार कितने राउंड मारेगा ये? पांच राउंड मारेगा, और उसके बाद पांच राउंड मारने के बाद फिर एक स्टेप ही लेगा, यही तो मतलब है इसका। अब भैया चौबीस घंटे में घड़ी की सुई कितनी बार घूम जाती है? दो बार, क्यों बारह घंटे में एक बार घूमती है। समझे ही नहीं समझे आप? तो इसी तरीके से इक्कीसवें पे क्या होगा, तो चार के बाद ये रिपीट मारा तो चार से डिवाइड कर रहा हूँ, जितने के बाद रिपीट मारता उतने से डिवाइड करते हैं, जितने पर जाना है वो डिवाइड होता है, तो ये पांच बार पूरा घूमेगा, उसके बाद भी एक स्टेप एक्स्ट्रा बचेगा जो फिर एक स्टेप ये और लेगा, तो फिर आपको इक्कीसवें पे जाने की जरूरत नहीं है, पहले स्टेप पे चले जाओ, क्योंकि पांच बार घूम करके तो वापस वहीं पहुंचेगा ना। तो ऐसे केसेस में आप क्या कर लिया करो, बस आपका फर्स्ट इक्कीस का मतलब क्या होता है, फर्स्ट स्टेप। मैंने आपसे पूछा थर्टी थ्री प्लेस पे क्या होगा, तो थर्टी थ्री प्लेस पर तो चार से डिवाइड करेंगे तो चार अठे बत्तीस, तो भैया आठ बार घूम के कोई फायदा नहीं है, ठीक है, आप पहली बार जाओगे पिंक, दूसरी बार पिंक, तीसरी बार पिंक, चौथी बार पिंक, आठ बार में तो आपका पिंक ही रहेगा। उसके बाद आपके पास में एक स्टेप बच रहा है, तो मतलब आप एक स्टेप आगे आओगे, आठ स्टेप के बाद एक स्टेप फिर आगे आओगे, तो फिर कौन सा होगा आपका? फर्स्ट पे क्या है? रेड है। ठीक है, मैंने आपसे पूछा थर्टी प्लेस पे क्या होगा, तो तीसवें पे जाना है और हर चार के बाद रिपीट हो रहा है, तो सात बार तो आपका वहीं ले आपका घूमेगा ही, बाकी बच कितना गया आपका? दो, तो दूसरा वाला ही आपका तीसवें वाला है, तो दूसरे पे चले जाओ, तीसरे पे जाने की जरूरत नहीं है। मेरी बात समझे या नहीं समझे? तो आपका ग्रीन इसका आंसर है। क्लियर है, ये बात समझ गए? ऐसे ही हमारे calendar में क्या होता है कि हर सात दिन के बाद दिन रिपीट हो जाता है ना, तो समझे? calendar में क्या होता है, हर सात दिन के बाद दिन रिपीट हो जाता है। उदाहरण के लिए समझते हैं, आज दिन कौन सा है? शुक्रवार। और मैं आपसे कहता हूं कि और आठ दिन के बाद, ठीक है ना, या फिर आठवें दिन कौन सा दिन होगा, तो जाहिर सी बात है कि आज शुक्रवार है तो आज से सात दिन बाद, सात दिन बाद तो दिन रिपीट होता है, शुक्र ही होगा, तो आठवें दिन कौन सा होगा? शनिवार। मेरी बात समझे या नहीं समझे? मेरा कहने का मतलब है कि हर सात दिन के बाद दिन क्या होता है? रिपीट हो जाता है। क्लियर है? अगर मैं ये जानना चाहता हूं कि जैसे कि मान लीजिए, ये क्लियर है आपको, आज है नाइन सितंबर ये, ठीक है, फ्राइडे है, मेरी बात समझे? ठीक है ना। इच्छा जागी मुझे, कोई प्लान बना रहे थे हम, तो 22 सितंबर का प्लान दिमाग में आ रहा था, तो सोच रहे थे यार दिन कौन सा पड़ता है पहले ये पता करो, समझे? तो फिर वही मोबाइल या calendar पे डिपेंड हो गए हम, है ना। क्लियर है? समझ रहे हैं नहीं समझ रहे हैं आप? तो फिर हम मोबाइल या कैल-, कैलकुलेटर पे हम जो है इस तरीके से डिपेंड हो गए। लेकिन आपको यहाँ पे बताना होगा, एग्जाम में ऐसे सवालों का आंसर करना होगा, वहाँ पे मोबाइल कैलकुलेटर आपके पास में है नहीं, ठीक है। तो आप कैसे इसका आंसर करेंगे? सबसे पहले आप ये 9 तारीख से आप 22 तारीख को जा रहे हो उस महीने में, तो कितने दिन आप आगे जा रहे हो? और इस दिन तो आपको पता है फ्राइडे, कितने दिन आगे जा रहे हो आप? 9 से अगर आप 22 पे जा रहे हो तो 13 दिन, जो नॉर्मल काउंटिंग होती है वैसे ही बताना है आपको। तो 13 दिन आपको आगे जाना है, कुल मिलाकर बात यह है।
तेरह दिन आपको आगे जाना है, मतलब तेरहवें दिन जाना है, इसका मतलब ये हुआ। सिंपल सी बात है, तेरह दिन आपको आगे जाना है। क्लियर है? तो तेरह दिन आपको आगे जाना है तो आप बैठ करके मत गिनो तेरह दिन को ऐसे, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, ऐसे लेकर के मत बैठो इसको, ठीक है ना। कैसे करोगे? हर सात दिन बाद तो दिन रिपीट होता है, कहीं से भी आप शुरू करोगे सात दिन के बाद वहीं पे पहुंच जाओगे। तो मैं एक काम कर सकता था, यहाँ पर तेरह दिन के बाद देख रहा हूँ, सात दिन बाद रिपीट मारा है, तेरहवें दिन जाना है, जैसे पीछे किया था हमने। तो सात दिन बाद तो रिपीट मारता, तो सात एकम सात, ये तो इसकी तो कहानी बनती नहीं, बचा कितना? बचा छः। तो इसका मतलब क्या हुआ कि छः दिन, छः स्टेप आगे जाएगा ये, है ना। तो यहाँ पर इसको जो हमारे एक्स्ट्रा बच जाते हैं ना, ये जो बच जाता है इसको हम बोलते हैं एक्स्ट्रा डेज, और इसको हम ओड डेज भी कहते हैं। पहले पता लगा आपको एक्स्ट्रा डेज क्या है, ठीक है, क्लियर है। तो बस आपको कुछ नहीं करना होता, जितने दिन आगे जाना है जो आपका रिमाइंडर है आपको बस इसमें वो ऐड कर देना होता है। और एक बात मैं आपको बताऊं, छः दिन ऐड करने से अच्छा है एक दिन पीछे चले जाओ, क्योंकि सात दिन का पूरा सर्कल होता है। समझे या नहीं समझे? क्लियर है? सात दिन का पूरा सर्कल होता है, तो आप छः दिन कभी ऐड करना पड़ जाए तो मत करना, एक दिन पीछे चले जाना, तो मतलब थर्सडे होगा। दो दिन, पाँच दिन ऐड करना पड़े मत करना, दो दिन पीछे चले जाना, क्योंकि सात दिन का क्या होता है, एक सर्कल होता है। ये बात समझ में आई या नहीं आई बताओ? क्लियर है? तो कभी भी आपको इस केस में अगर आपके पास पे, तो अगर आप चेक करेंगे अपने calendar में भी, तो आपको जो है थर्सडे मिलेगा बाईस सितंबर को। ठीक है जी, क्लियर है? कोई डाउट? तो इस तरीके से हम क्या करते हैं, ये देखते हैं कि जहां से कहां से कहां पहुंचना है, उस जर्नी में कितने दिन है, उस दिन को सात से डिवाइड करते हैं, जो रिमाइंडर आता है उसको डेज में हम ऐड कर देते हैं, क्वेश्चन खत्म है। ये तो अभी मैं आपको एक महीने में रोटेट करना सिखा रहा हूँ, फिर मैं एक साल में रोटेट होना सिखाऊंगा, फिर मैं आपको दो चार साल में, फिर पाँच साल में, फिर दस साल में, फिर ख़त्म कर दूंगा, जो उनसे मर्जी साल में आप चले जाओ। ठीक है, आप बता सकते हो छियालीस, बयालीस, अठारह, आपको उन्नीस सौ पैंतालीस, उन्नीस सौ सैंतालीस, कहीं पर भी आपको लेकर के जाना है और आपको बताना है दिन कौन सा होगा, वहाँ तक लेकर के जाऊँगा, बट स्टेप बाय स्टेप सीखते हुए आगे बढ़ेंगे, एकदम से नहीं। ये पता लग गया आपको, क्लियर है? चलिए अब कुछ और सवाल इसमें लेते हैं हम। एक सितंबर दो हज़ार बाईस, ठीक है, ये हमारे पास में थर्सडे का दिन रहा। तो अब मुझे बता दीजिए आप, शायद ये पच्चीस सितंबर दो हज़ार बाईस को कौन सा दिन होगा। अब आप देखेंगे, पहले यहाँ पे समझिएगा, समझने की कोशिश कीजिए।
कितने दिन आगे जाना है आपने? बस नॉर्मल काउंटिंग करनी है यहाँ पे, चौबीस दिन। तो चौबीस दिन आगे जाना है तो यहाँ से आपका हर सात दिन का दिन तो रिपीट मिलेगा। तो चौबीस को क्या करो, सात से डिवाइड कर दो, सात या इक्कीस, तीन दिन आपके क्या है और डेज, तो प्लस तीन दिन आप ऐड कर दो। आप कैसे ऐड करोगे सिखा रखा मैंने कि थर्सडे फ्राइडे सैटरडे करोगे या फिर Friday Saturday Sunday, Friday Saturday Sunday. तो इसका आंसर क्या हुआ हमारा, इसका आंसर हमारा संडे हुआ। समझ में आ गया आपको? अब आप एक महीने में ईजिली आप रोटेट कर सकते हो, आप बता सकते हो कि उस दिन कौन सा दिन पड़ेगा। बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है? कोई डाउट? एक चीज़ को और आपको समझना होगा, अपने गेम पर लेकर आता हूँ। पहले चार का रिपीट मारा था, तो बताओ जरा चौथे पे क्या होगा? चौथे पे पिंक, आठवें पे पिंक, बारहवें पे पिंक। तो चार का मतलब है कि लास्ट स्टेप, आठ का मतलब क्या है दूसरे राउंड का लास्ट स्टेप, ठीक है, बारह का मतलब क्या है तीसरे राउंड का लास्ट स्टेप, और सोलह का मतलब क्या है चौथे राउंड का लास्ट स्टेप। तो मेरा कहने का मतलब है कि अगर मैंने पूछा आपसे पहले कि चौथे पे क्या है, तो अगर आप चार से भाग कर रहे हो तो जीरो आया। मैंने पूछा आठवें पर क्या है, तो चार से भाग करा, रिमाइंडर जीरो आ रहा है। मैंने पूछा सोलहवें पर क्या है, चार से भाग करा, रिमाइंडर क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है। तो जब रिमाइंडर जीरो आ जाता है ना, तो इसका मतलब कि आपको उसमें जो है लास्ट मतलब कि जो चार के बाद रिपीट हो रहा है ना, तो उसमें चार आपको ऐड करना पड़ेगा, या फिर आप कह सकते हैं चार दिन के बाद, तो मतलब उस पर कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा, या आप ये कह सकते हो। क्लियर है जी? जब रिमाइंडर आपका चार दिन के बाद कौन सा दिन होगा, तो आफ्टर फोर डेज आप वापस रेड पर ही होंगे। या फिर अगर आप यहाँ से स्टार्ट कर रहे हो ना, तो चार दिन के बाद कौन सा दिन आएगा, पिंक। आठ दिन के बाद कौन सा दिन आएगा, और बारह दिन के बाद। तो मेरा कहने का मतलब है जब रिमाइंडर जीरो आ जाता है ना, तो मतलब कुछ भी इसमें ऐड नहीं होगा। वो तो सिंपल सी बात है, एक्स्ट्रा डेज अगर एक आ रहा है तो एक ऐड कर दोगे, दो आएगा दो ऐड कर दोगे, तीन आएगा तीन ऐड कर दोगे, अगर जीरो रिमाइंडर आ रहा है तो जीरो ऐड कर दोगे। बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है? अब से कुछ सवाल देखते हैं। ये तो कुछ कंसेप्ट बताया गया आपको। यहाँ पर आते हैं। तीन जून 2021 was Thursday, so what day is thirty June? बता सकते हो सर? पहले आप बताएँगे, चलिए पहले आप बताइए। तीन जून 2021 को क्या है, क्या था, थर्सडे था। तो आपसे पूछा जा रहा है 30 जून 2021 को कौन सा दिन होगा। सबका आंसर लॉक कर दूँ भाई? कितने स्टूडेंट का आंसर आ गया बताओ जरा, हाथ खड़े करो। ठीक है, देखिए कितने ऐड हुआ, 27। तो बस कुछ नहीं करना, इस 27 को 7 से भाग करना है, ठीक है। तो आप यहाँ पे करेंगे तो आप सात या इक्कीस, तो आपके पास एक्स्ट्रा डेज कितने आ गए, 6। अब 6 ऐड करने से बेहतर क्या है, एक पीछे चले जाओ, तो मतलब कि अगर आप प्लस सिक्स डेज भी अगर आप कर दें, ठीक है, तो आपके पास में क्या आएगा, वेडनेसडे। अब आपको समझ में आ गया, एक महीने में इजीली आप रोटेट हो सकते हो, ठीक है। अब नाइनटीन्थ जून 2021 is Saturday, then fifth October which day will be on 2021। अब हम क्या कर रहे हैं, टाइप 4 में है। अब इस बार हम एक महीने के अंदर रोटेट नहीं हो रहे हैं, इस बार जो है हम एक साल के अंदर रोटेट होंगे। देखिए कहाँ का डेट दिया हुआ है, जून का, पूछ कहाँ का रहा है, अक्टूबर का। तो आइए कैसे करेंगे जरा सवाल समझिएगा। उन्नीस, उन्नीस जून 2021 कौन सा दिन है हमारा, सैटरडे है। और पूछ कब का रहा है, 5 अक्टूबर। तो अपनी जर्नी स्टार्ट करो यहां से और 5 अक्टूबर तक चलो, चलें 5 अक्टूबर तक। चलिए सबसे पहले यहां पर मैं ये लिखूंगा 19 जून, नहीं कर देते ना, सीधी सी बात है, 19 जून। तो बताइए 19 जून में पीछे मत जाइए, 19 जून में आगे जर्नी स्टार्ट होगा ना, 19 जून से पीछे जाएगा आगे, तो जून का महीना खत्म होने में कितने दिन है बाकी है, जून का महीना कितने का होता है, 30 का होता है, तो 19 दिन तो हो ही गया, 11 दिन बाकी है। तो आप ये लिखो 11 दिन इसमें बाकी है, समझे। अब जून के बाद आता है जुलाई, ये पता लगा 11 दिन कैसा आया, 19 से हो गई थी, वो पूरा महीना खत्म होने के दिन लगेगा। आगे जा रहे हो ना आप, तो हर महीने में दिन काउंट करो। भैया जुलाई में कि-, कितना रहेगा, जुलाई में रहेगा 31। एक बात कहूँ, इसको आपको ना ऐड करने में बड़ी समस्या आने वाली है। 31 11 ऐड, फिर बड़ा नंबर, फिर डिवाइड, टाइम कंज्यूमिंग हो ही गया, हुआ नहीं हुआ टाइम कंज्यूमिंग। एक बात समझ सकते हो आप, यहां समझिए, देखिएगा अगर इकतीस का महीना है और सात से डिवाइड करता तो एक्स्ट्रा डेज कितने आ रहे हैं? तीन। और तीस का महीना है, सात से डिवाइड करूंगा तो एक्स्ट्रा डेज कितने आएंगे? दो। तो एक चीज तो याद रख सकते हो ना आप कि इकतीस वाले महीने में एक्स्ट्रा डेज हमारे क्या होते हैं? तीन, और तीस वाले में दो, अट्ठाईस वाले में होता ही नहीं है, उनतीस वाले में एक होता है। समझे नहीं समझे? तो मैं क्यों तीस इकतीस लिखूं? ऐड करने में फिर भैया कैलकुलेशन जा, जाएगा ना ज़्यादा, मैं सीधा एक्स्ट्रा डेज लिखूंगा ना। मेरी बात समझ रहे हो? तो आइए फिर अब मैं एक्स्ट्रा डेज पे काम करूंगा। देखिएगा मैं नहीं लिखना चाह रहा इसको, ग्यारह दिन है, एक्स्ट्रा डेज लिखूंगा तो चार, इकतीस का महीना है तो मैं एक्स्ट्रा डेज लिखूंगा तीन। अगस्त कित, किसका महीना होता है? इकतीस का, ध्यान रखना, तीन एक्स्ट्रा डेज आएगा। सितंबर कितने का होता है? तीस का, दो एक्स्ट्रा डेज आएगा। और अक्टूबर पूरा महीना थोड़ी जाना है अपने, पाँच पाँच तारीख को तो आना है अपने को। समझे या नहीं समझे भाई, बात समझे? तो आप बस एक्स्ट्रा डेज को लिखा करो, इतना मोटा मोटा नंबर मत लिखो, उठा करके लेकर आ रहे हो, समझे? अब इसको ऐड करेंगे, सात होने का मतलब जीरो हो गया, क्योंकि सात का रिपीटेशन मारेगा, तो इसको मैं ऐड भी क्यों, क्यों करूं? क्या हुआ? जीरो, तीन दो पाँच, पाँच दो दस, तो सात से कितना ऊपर हो गया? तीन। समझे या नहीं समझे? तो आपको जोड़ना भी नहीं पड़ेगा, डिवाइड भी नहीं करना पड़ेगा। लो वो भी समस्या का समाधान हो गया। और बताओ, मतलब सात होते ही खत्म करो, हटाओ उसको, निकाल के फेंक दो। सात हुआ, काट के निकाल दो, समझा? तो देखिएगा चार तीन हटा दो इसको, ये कोई मतलब ही नहीं रखता, क्योंकि सात के बाद तो वहीं आ जाना है। तीन दो पाँच, पाँच पाँच दस, सात से कितना ऊपर चला गया? जैसे सात से ऊपर जाए, सात निकाल दो, कितना बचा वो देखो, तो दस हो गया ना, यहाँ तो, तो पाँच था, यहाँ दस हो गया, सात से ऊपर कितना गया? तीन, खत्म। तो बस एक्स्ट्रा डेज कितने आएंगे? थ्री डेज। तो आपको यहाँ पर ऐड भी नहीं करना पड़ा और डिवाइड भी नहीं करना पड़ा, तो बस तीन दिन आपने क्या करना है, इसमें जोड़ देना है। तो आपके कौन सा सैटरडे में आपको तीन दिन अगर आप ऐड कर दोगे तो संडे, मंडे, ट्यूसडे, तो आपका क्या आंसर है इसका? ट्यूसडे इसका आंसर है। अब बताओ जी, जल्दी कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे हो, ये बताइए जरा, क्लियर है या नहीं है? समझे? कोई डाउट? अगर डाउट है तो कोई बात नहीं, अगला सवाल और प्रैक्टिस करते हैं, जहाँ पे मैंने आपको बताया भी है उसी बात को, है ना? इतना कुछ करने की जरूरत नहीं है, सिंपल सी बात है कि इकतीस वाला महीने में तीन दिन निकल के आएंगे एक्स्ट्रा डेज, तीस वाले में दो दिन निकल करके आएंगे, उनतीस वाले में एक दिन, अट्ठाईस वाले में जीरो। ठीक है, इतनी सी बात याद रखेंगे।
अब क्या कह रहा है, दो फरवरी 2022, भैया फरवरी का महीना हो, आपको तो पता कैसे लगेगा कि वो 28 का या 29 का है? तो इसको चार से चेक करो जरा, डिवाइड करके, हुआ है नहीं हुआ, नॉर्मल ईयर है। तो फरवरी का महीना कितने दिन का है? 28 का है। तो बात करते हैं फेब का, तो दो सेकंड फरवरी से स्टार्ट कर रहे हैं, 28 का महीना है, तो इसमें कितने दिन फेस करोगे? 26 दिन फेस करोगे ना? समझे या नहीं समझे? दो तारीख से यात्रा शुरू हुई दो फरवरी से, तो पहले फरवरी को कंप्लीट कर लो। कितने दिन रह गए फरवरी में? छब्बीस दिन रह गए। एक्स्ट्रा डेज की बात करते हैं ना, सत्य इक्कीस, तो एक्स्ट्रा डेज कितने होंगे? पाँच। बात समझे नहीं है या नहीं समझे? अब कहाँ तक जाना है हमें? नवंबर तक, अट्ठाईस नवंबर तक जाना है। चलिए फिर फरवरी, मार्च तीन, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, यही छोटा हो गया, अक्टूबर, अक्टूबर जी आपका तीन, नवंबर, नवंबर कितनी तारीख को जाना है? अट्ठाईस। तो अट्ठाईस का तो खैर खेल ही खत्म है ना। अगर अट्ठाईस लिख रहे हो आप तो एक्स्ट्रा डेज कितने होंगे? जीरो। समझे या नहीं समझे भाई? समझ में आया या नहीं आया? क्या कर रहा हूँ ये पता लग रहा है? अब देखिएगा पाँच तीन आठ, मैं एक लेके आगे चलूंगा, सात सौ ऊपर होती है, ऊपर वाला लेके चलो, पाँच तीन आठ एक लेके चलूंगा, एक और दो तीन, तीन और तीन छः और दो, फिर मैं एक लेके आगे चलूंगा, सात सौ ऊपर होती है वो लेके चलो, एक और तीन चार और तीन, खत्म ही होगी कहानी, दो और तीन पाँच, तो बेसिकली पाँच दिन एक्स्ट्रा होगा, तो प्लस पाँच दिन आपको करना है या माइनस दो दिन कर लो, ठीक है ना। तो आपके पास में ट्यूसडे एंड मंडे दो दिन जाएगा पीछे, तो इसका आंसर क्या है आपका? इसका आंसर आपका मंडे है। भाई बात समझ में आ रही है? क्लियर है? कोई डाउट किसी को तो पूछ लीजिए। अभी एक साल के अंदर रोटेट हो रहे हैं, फिर मैं आपको दो चार पाँच दस साल में रोटेट होना सिखाऊंगा, देन उसके बाद हम जो है किसी भी ईयर में डेट बता देंगे, ठीक है ना। अब ये सवाल आप कर, करो जरा। पच्चीस जून दो हज़ार इक्कीस को फ्राइडे है, तो पच्चीस जून दो हज़ार बाईस, अच्छा ये हो गया आपका। ये पहले बताओ ये सवाल समझ में आया या नहीं आया आपको? ठीक है, चलिए आपसे एक सवाल छोटा सा पूछ लेता हूँ मैं आज। वैसे आज के ऊपर बात कर लेते हैं। नाइन सितंबर 2022 दिन कौन सा है बताइए?
फ्राइडे। इस बार दिवाली कब है बता दीजिए, चलिए देख लेते हैं दिवाली कौन से दिन पड़ रहा है, बताओ। ये तो खैर एक ही महीने की बात होगी इसमें तो। अब 19 सितंबर है, तो 19 सितंबर आपके कितने दिन का महीना है? 30 दिन का महीना है। तो कितने दिन इसमें भी रहते हैं सितंबर में? बात करते हैं सितंबर, कितने दिन रहते हैं सितंबर में? 21 दिन रहते हैं। ये तो आपका लीप ईयर तो कुछ है नहीं, मतलब इसमें सॉरी एक्स्ट्रा डेज तो है नहीं, सात इक्कीस पूरा गया ये। बात कर लेते हैं 24 दिन रहते हैं, अक्टूबर 24, तो एक्स्ट्रा डेज कितने हैं? बस 3 दिन आपको ऐड करना है, किसमें? फ्राइडे में। तो सैटरडे, संडे, मंडे, मंडे की दिवाली है, मंडे की दिवाली है, छोटी दिवाली आप जो है वो संडे है। तो कहीं ना कहीं मतलब कि इस बार जो है फेस्टिवल जो है सैटरडे से ही बनना शुरू होगा धनतेरस से, और अगले वीक संडे पे जाकर के रुकेगा, बीच में और भी है, मतलब पूरा एक सप्ताह इस पे रहने वाला है। क्लियर है जी? समझ आया आपको? तो यहाँ पर आप इस चीज़ को कैलकुलेट कर सकते हैं ना अब एक साल के अंदर। आगे बढ़ते हैं अब। अब देखिएगा, अब मैं एक साल से दूसरे साल में जंप करना सिखा रहा हूँ आपको। एक साल से दूसरे साल में जंप कैसे करते हैं, ये भी बहुत आसान है, कुछ भी इसमें मुश्किल जैसी चीज़ नहीं है। एक साल से जब आप दो साल में जाएंगे, दूसरे साल जाते हैं, तो जैसे ही आप डेट टू डेट जा रहे हैं, उदाहरण एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूं मैं आपको, आज 9 सितंबर 2022 है, मैं ठीक 9 सितंबर 2023 को जा रहा हूं। Date to date, month to month, एक ईयर से नेक्स्ट ईयर, ठीक है। तो जैसे ही आप नेक्स्ट ईयर जाते हैं, date to date, month to month, same तारीख वही महीना, बट अगले साल अगर आप जाते हैं तो उसमें अगर आपने फरवरी का महीना 29 दिन को लांगा है, नहीं लांगा, तो आपका एक दिन ऐड हो जाता है। जैसे कि अगले साल अगर आप 9 सितंबर को देखेंगे ना 2023 में, तो अगर आज फ्राइडे तो अगले साल सैटरडे होगा। समझे ही नहीं समझे भाई, समझे या नहीं समझे? तो अगले साल क्या होगा? अगले साल जो है सैटरडे होगा इस तारीख को नेक्स्ट ईयर। तो जब आप date to date next year जाते हो, लेकिन ध्यान रखना अगर आपने 29 फरवरी को फेस नहीं किया है तो एक दिन आगे जाता है। अगर आप 29 फरवरी को फेस कर रहे हो, बात सिर्फ लीप ईयर की नहीं होती है, आप उनतीस फरवरी को क्रॉस भी तो करनी चाहिए। अगर 2024 मार्च से कहानी शुरू कर दूं मैं, 2024 31 मार्च, 24 तो लीप ईयर है, पर अगर मार्च से कहानी शुरू कर करके अगर मैं 2025 पर ले जाऊं आपको मार्च 31 मार्च पर, तो आपका एक लीप ईयर होने के साथ दो दिन ऐड मत कर बैठना, भाई लीप ईयर आ गया दो दिन ऐड करो। अरे भाई मार्च से शुरू करा है मैंने, तो अगले साल मार्च में इस ड्यूरेशन में क्या लीप ईयर उनतीस फरवरी फेस करा है, एक फरवरी फेस करा पच्चीस में, तो उसमें उनतीस तो होता नहीं है, तो यहां पर भी एक दिन ही ऐड होगा। समझे नहीं समझे? मैं एग्जाम्पल लिख, लिख देता हूं, क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं। इकतीस मार्च 2024 से मुझे 31 मार्च 2025 पे जाना है। आपको ये तो पता है कि ये हमारा क्या है, ये हमारा लीप ईयर है, ये बात तो आपको ही पता है। तो बताइए डेट टू डेट जा रहे हो तो कितने दिन ऐड होंगे? एक दिन ऐड होगा या दो दिन? एक ही दिन ऐड होगा। लीप ईयर होने के बाद भी एक दिन ऐड हो रहा है। क्यों? क्योंकि आपकी जर्नी इकतीस मार्च से स्टार्ट हुई तो आप और आप अगले साल आप इकतीस मार्च पर आए तो आपने उनतीस फरवरी का सामना नहीं किया। मेरी बात समझे या नहीं समझे? हाँ, अगर आप उनतीस फरवरी को फेस करते हो, जो आप जाते हो उनतीस फरवरी को क्रॉस करते हो जाते हो, तो आपका दो दिन ऐड हो जाता है, एक दिन एक्स्ट्रा होने की वजह से। अगर मैं यही बात कहता ट्वेंटी फाइव फेब दो हज़ार चौबीस और ट्वेंटी फाइव फेब दो हज़ार पच्चीस, तो यहाँ पर आप डे टू डेट आ रहे हैं, तो इसमें हम उनतीस फरवरी फेस कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं? कर रहे हैं, तो इसलिए यहाँ पर आपका दो दिन ऐड होगा। तो सिर्फ लीप ईयर होने का मतलब ये नहीं है कि ऐड हो ही जाएगा, आपको ये चेक करना पड़ेगा क्या उनतीस फरवरी आपने फेस किया है या नहीं किया। अगर नहीं किया तो एक ही दिन फेस करोगे, अगर आपने किया है तो दो दिन आपका ऐड हो जाता है। तो आपको एक बार पता लगा कि अगर आप date to date next year जाते हो तो एक दिन भी ऐड हो सकता है, दो दिन भी ऐड हो सकता है, डिपेंड करता है आपने उनतीस फरवरी फेस किया है या नहीं किया। भाई पहले बताइए ये चीज़ें क्लियर है या नहीं है? डन। अब एक सवाल करके दिखाता हूँ जैसे मैं आपको, अब ये सवाल पूछ रहा है मैं इसे, सेकेंड फेब दो हज़ार चौबीस को फ्राइडे है, तो बाईस सितंबर दो हज़ार चौबीस को, तो वो तो खैर हम एक ही साल में रोटेट हो रहे हैं ना, ये कर लोगे आप? ये कर लेंगे क्वेश्चन आप, ठीक है ना। पच्चीस जून दो हज़ार इक्कीस एंड सत्ताईस दिसंबर दो हज़ार बाईस, इस पर आते हैं हम सवाल पे। ट्वेंटी फाइव जून दो हज़ार इक्कीस को फ्राइडे था, ये सवाल है, और पूछ रहा है आपसे सत्ताईस दिसंबर दो हज़ार बाईस कौन सा दिन होगा? भाई नहीं समझे मेरी बात? हाँ क्लियर है ये नहीं है? अब सामने देखो, तो सबसे पहले आपको जो है अगले साल जाना है तो आप डायरेक्ट नहीं जा सकते हो, ये बात तो मैं भी कहता हूँ। पहले अगर आपको जिस ईयर जाना है तो आप डेट टू डेट जाया करो, मेरी बात समझे या नहीं समझे? तो आप डेट टू डेट जाने का मतलब होता है कि आप 25 जून को जाओ, बिल्कुल जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। आप 2022 को आप पहले जाओ, लेकिन 2022 में अगर आप जा रहे हैं तो पहले डेट टू डेट जाओगे आप, समझे? अब बताओ डेट टू डेट जा रहे हो, क्या उनतीस फरवरी फेस किया आपने? यहाँ तो फेस किया नहीं, यहाँ फेस किया आपने नहीं, क्योंकि 22 तो हमारा लीप ईयर होता ही नहीं है। तो डे टू डेट जाएँगे तो आपका कितने दिन ऐड होगा? एक दिन ऐड होगा, तो फ्राइडे से क्या हो जाएगा? सैटरडे हो गया। अब मेरा सवाल क्या है, 25 जून 2022 से 27 दिसंबर 2022, तो अब एक ईयर के अंदर आ गए, समझे या नहीं समझे? क्लियर है? अब एक ईयर को कैसे सॉल्व करते हैं आपको पता है कि जून कितने दिनों का महीना होता है? 30 का, तो 25 से तो कितने रह गए? 5, और उसके बाद जुलाई 3 और अगस्त 3, सितंबर 2, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, दिसंबर में कितने दिन है हमारे? 27, तो आप इसमें जो है 6 ऐड करेंगे, ठीक है जी। आइए 5 3 8, एक एक्स्ट्रा लेके चलेंगे, 1 और 3 4, 4 2 6, 6 3 9, 2 एक्स्ट्रा लेके चलेंगे, 2 और 2 4, 4 और 6 10, 3। तो बस क्या करना है आपको, यहाँ से आपको जर्नी स्टार्ट की थी ना आपने, तो इसमें बस प्लस 3 दिन आप ऐड कर देंगे तो क्या हो जाएगा आपके पास में संडे मंडे ट्यूसडे। समझ में आया या नहीं आया क्या करा मैंने? तो
इसमें प्लस वन ही करेंगे जंप प्लस वन ही डालेंगे जंप करा जब हमने
किस पे? हाँ, डेट टू डेट अगर आप जा रहे हो, नेक्स्ट ईयर जा रहे हो तो एक दिन ऐड होगा। फ्राइडे से हमने करा ना सैटरडे,
हमने पाँच जून से स्टार्ट किया अगले पच्चीस
25 जून से पहले हम 25 जून ही गए,
पच्चीस जून से पच्चीस जून एक दिन आया
एक दिन ऐड होगा।
और उसके बाद जून में तीस दिन होते हैं।
हाँ
पाँच दिन तो तब बच गए तो अब पच्चीस जून से सेम साल में हम स्टार्ट कर रहे हैं पच्चीस जून दो हज़ार बाईस।
हाँ, 25 जून 2022 से,
तो पच्चीस जून दो हज़ार बाईस में पाँच दिन तो उसके हो गए।
हाँ 5 दिन ही बच गए।
फिर हमने सिंगल वाला लगा दिया सिंगल साल पर वो एक दिन तो एक दिन तो तब भी रह गया।
हाँ हम्म, एक दिन कौन सा
जो हमने जंप करने पर एक
यहाँ पे ऐड कर दिया, जैसे कि हमारे पास फ्राइडे था ना यहाँ पे, तो मैंने इसको सैटरडे लिख दिया, ठीक है ना। एक दिन जंप करते मैंने दिन यहीं पे ऐड कर दिए ताकि प्रॉब्लम ना हो। क्लियर है ना? तो जैसे ही आप डे टू डेट जाओ ना तो एक दिन एक्स्ट्रा करके लिख दो, फिर वहाँ से कहानी शुरू करते हैं।
उनतीस फरवरी दो
उनतीस फरवरी दो हज़ार, आप कह रहे हैं उनतीस फरवरी 2024 से आप जा रहे हैं, इसमें भी आपने उनतीस फरवरी फेस कर लिया है, तो एक दिन आपका दो दिन ऐड होगा आपका, ठीक है ना। अगले साल तो आप अट्ठाईस पे जा रहे हो, वैसे फरवरी तो जाओगे डेट टू डेट, फरवरी तो जा, अब अगर आप उनतीस फरवरी से स्टार्ट कर रहे हो तो नेक्स्ट ईयर आप कहाँ जाओगे, अट्ठाईस पे ही जाओगे, पहली बात तो ये। पर उनतीस से उनतीस में दो दिन आप ऐड कर लेना, ठीक है, और उसमें फिर आप एक माइनस करना ताकि वापस अट्ठाईस पे आओगे। नहीं, दो कंसेक्यूटिव ईयर में लीप ईयर नहीं होते हैं, ठीक है। दस बारह साल में आपको दो तीन लीप ईयर मिलेंगे, जो मिलेंगे उस पर आएंगे, क्वेश्चन करेंगे हम। अभी एक साल से दो साल में पढ़ रहे हैं ना हम, अभी ये पढ़ते हैं, आठ साल सात साल का लेके चलूँगा तब उसमें पढ़ेंगे हम, ठीक है। ये क्लियर है आपको? अब सोलह जून दो हज़ार इक्कीस को वेडनेसडे था, तो सत्ताईस सितंबर दो हज़ार पच्चीस को क्या होगा? तो जरा आ, करो इस क्वेश्चन को आप कि सोलह जून दो हज़ार इक्कीस को इतना था, दो हज़ार पच्चीस को क्या होगा? करिए, चलिए इस क्वेश्चन करो। सैटरडे, चलिए बाकी देखते हैं। डन। चलिए देखिएगा, सफिशिएंट टाइम ले लिया भैया, इतना टाइम नहीं देते पेपर के अंदर। अब देखो सोलह जून दो हज़ार इक्कीस को वेडनेसडे था, तो सत्ताईस सितंबर दो हज़ार पच्चीस को जाना है, पच्चीस पच्चीस को बाद में चले जाना, तो सितंबर वगैरह को। सबसे पहले मैं जाऊंगा सोलह पहले मैं जाऊँगा सोलह जून को ही जाऊँगा, डे टू डेट ही जाऊँगा, ठीक है। और अच्छा दो हज़ार पच्चीस में जाना है हमें, ठीक है, कोई बात नहीं। तो पहले दो हज़ार में किसमें जाऊँगा, इक्कीस में। अब मैं दो चार साल में रोटेट हो रहा हूँ, समझ रहे हैं आप इस चीज़ को। अब मैं सोलह जून दो हज़ार इक्कीस को जाऊँगा, फिर उसके बाद मैं सोलह जून दो हज़ार बाईस में जाऊँगा, फिर सोलह दो हज़ार तेईस में जाऊँगा, फिर सोलह दो हज़ार चौबीस में जाऊँगा। समझाने के पर्सपेक्टिव बता रहा हूँ मैं आपको। फिर सोलह दो हज़ार पच्चीस में। वैसे भी आप एक बात बता लो, इतना तो लिखने की जरूरत भी नहीं थी, समय खराब करने वाली बात है। आप अगर सोलह, इक्कीस से अगर आप पच्चीस में जा रहे हो तो चार साल, चार साल, हर साल एक दिन देता है डेट टू डेट, तो चार साल चार दिन तो दे देगा भैया। हर एक साल जब जंप करते हो डेट टू डेट तो एक दिन मिलता है। तो यहाँ चार साल अगर आप जंप कर रहे हो तो हर एक साल का एक दिन मिलता है, तो डेट टू डेट चार साल का आपको क्या मिलेगा, चार दिन। मैं सीधी बात कर देता हूँ ना, सीधी बात करता हूँ मैं दो हज़ार पच्चीस की है ना, तो सोलह जून दो हज़ार पच्चीस की बात कर लेता हूँ मैं। तो बताइए जी, यहाँ से यहाँ पे कितने साल हैं, इक्कीस से पच्चीस कितने साल हैं, चार साल हैं। तो चार दिन तो ऐड होंगे, इससे आपको एग्री होना है, है या नहीं है? चार दिन आपको ऐड होना है और आप इस चीज़ को और चार दिन ऐड करना है। और इसमें कोई लीप ईयर भी था, उनतीस फरवरी फेस करा है आपने, दो हज़ार चौबीस का उनतीस फरवरी फेस करके निकले हो ना आप, तो उसका दो दिन कहते हैं, उसका एक दिन तो मैं ऑलरेडी ले चुका हूँ। बस क्या करेंगे उसका, जितने लीप ईयर बीच में फंसते हैं उतने दिन आप और ऐड कर दो, तो बेसिकली पाँच दिन ऐड हो जाएगा। तो पाँच दिन ऐड होने का मतलब दो दिन माइनस कर लो, तो क्या था आपका वेडनेसडे था ना, ठीक है, तो आप वेडनेसडे था, आपका वेडनेसडे था ना, दो दिन आप क्या करोगे इसमें माइनस कर दो या पाँच दिन ऐड करने से अच्छा, तो आपका क्या आएगा ट्यूसडे और मंडे, ठीक है। तो क्या आपका आ गया यहाँ पर मंडे आ गया, ठीक है जी। अब आपका यहाँ मंडे आ गया। अब हमें यहाँ पे जाना है क्या, सितंबर में जाना है। तो सबसे पहले जून में कितने दिन का महीना होता है, तीस का, कितने दिन रह गए चौबीस, एक्स्ट्रा डेज कितने हो गए तीन। जुलाई में दो, सॉरी जुलाई में तीन, हाँ जीरो हो गया ये तो पहले जीरो हो गया, चौदह दिन बचे ना हमारे, तीस का महीना होता है सोलह तारीख से। उसके बाद जुलाई तीन, अगस्त, सितंबर, सितंबर में कहाँ जाना है सत्ताईस, तो आपका छः ऐड करें तो बारह, तो पाँच आपका एक्स्ट्रा है। तो बेसिकली इसमें क्या करना है आपने, पाँच आप ऐड कर लो या फिर आप दो माइनस कर लो, तो आपके पास में संडे सैटरडे, ठीक है जी, क्लियर है। तो क्या इसका आंसर है सैटरडे। तो इतने कम कैलकुलेशन में आप पाँच साल आगे के जाकर के डेट बता, बता, बता पा रहे हो, आज डे बनी है आपका, समझे या नहीं समझे, क्लियर है भैया? अरे भाई कोई बात समझ में आ रही है क्या पढ़ा रहा हूँ, क्लियर है?
अब अगले क्लास पे, अगले क्लास से प्रैक्टिस करेंगे, यहाँ तक का आप रिवीजन मारना, घर पे कर करके देखना। हाँ जी देखिएगा आपके सामने एक और क्वेश्चन, ट्वेंटी थर्ड जनवरी 2016 को सैटरडे है, तो फिफ्टींथ ऑफ अगस्त 2024 को कौन सा दिन होगा? तो सबसे पहले आइए समझते हैं इसको कि आपसे क्या कह रहा है। 23 जनवरी 2016 को सैटरडे, तो 23 जैन 2016 को सैटरडे था, ठीक है जी। और आपसे पूछ क्या रहा है, आपसे पूछ रहा है, अ, 2024 में आपको कोई डेट दिया हुआ है 15 अगस्त, और उसको कौन सा दिन होगा ये पूछ रहा है। तो सबसे पहले आप डेट टू डेट उस ईयर में जाओ जिस ईयर में आपका क्वेश्चन है। तो डेट टू डेट ही मैं जाऊंगा सबसे पहले। अगर मैं डेट टू डेट जाता हूं यहां पर, मैं तो यहां पर 23 जनवरी को ही जाएंगे हम और 2024 में जाएंगे हम, और देखते हैं उस दिन कौन सा दिन होगा। तो सबसे पहले आप जानते हैं कि हर एक साल जैसे ही आप आगे जाते हो डेट टू डेट, तो एक दिन आपका आगे बढ़ जाता है, ठीक है। अगर आप लीप ईयर को क्रॉस करते हो, मतलब कि आप 29 फरवरी को क्रॉस करते हो, तो फिर 2 दिन आगे बढ़ता है, ये बात आप जानते हैं। तो सबसे पहले 2016 से 2024 में 8 साल है, ये बात समझ में आपको आया नहीं है? तो यहाँ पे कितने साल हैं? 8 साल आपके हैं। और 8 साल बात करता हूं मैं लीप ईयर के, कितने लीप ईयर है? तो 2016 लीप ईयर है। तो सिर्फ लीप ईयर होने से बात नहीं बनेगी, आप ये देखो क्या उस लीप ईयर में 29 फरवरी फेस हुआ या नहीं हुआ है। तो 16 फरवरी को 29 फरवरी से होते हुए निकले हैं। तो 2016 में लीप ईयर है एक, उसके बाद 20 में है 2, उसके बाद 24 में है। तो 24 में लीप ईयर होने का मतलब ये नहीं आप उसको काउंट कर लो 2024 को, क्या 29 फरवरी आप फेस कर रहे हो, 24 में अभी जनवरी पर ही हो। तो इस तरीके से आपके पास में दो ही 29 फरवरी को आप क्रॉस कर रहे हो। मेरी बात समझे? ऐसा नहीं है कि लीप ईयर तो आपने गिन के बैठ गए, नहीं, ऐसा नहीं करना है। मेरी बात समझे? तो 2 लीप ईयर, तो हम 2 दिन और इस पे एक्स्ट्रा जोड़ देंगे, क्योंकि एक दिन तो हमने ऑलरेडी सबका ले ही रखा है। लीप ईयर का एक एक दिन एक्स्ट्रा लेना है ना, तो 2 लीप ईयर है तो 2 दिन एक्स्ट्रा ले लेंगे। तो 10 ऐड करेंगे, 10 ऐड करने का मतलब क्या होता है आपका 3 ऐड करेंगे, क्योंकि एक्स्ट्रा डेज आपका 3 ही होगा। 8 2 10, तो इस 7 से कितना ऊपर है, 3 ऊपर है, तो हम इसमें 3 दिन ऐड करेंगे। तो आप जनरली इसमें 3 दिन ऐड करोगे तो संडे, मंडे, ट्यूसडे। तो चलिए जी, यहाँ तक तो हमारा सफ़र आ चुका बड़े आसानी से कि ये जो है ट्यूसडे है, ठीक है। लेकिन मुझे 23 जनवरी 2024 में मेरा सवाल नहीं है, मेरा सवाल है क्या 15 अगस्त 2024, तो मुझे 15 अगस्त पे जाना है अगर, तो आप खुद जनवरी में 31 का महीना होता है तो कितने दिन रह गए, 8 दिन है ना।
क्लियर है? तो अगर आप एक्स्ट्रा डेज की बात करें तो एक दिन फैब के अंदर, अब आप बात करते हैं फैब के, तो 24 के अंदर फैब 29 का होता है, तो एक्स्ट्रा डेज कितना निकल करके आएगा? एक्स्ट्रा डेज एक निकल करके आएगा। और बात करें मार्च की तो यहाँ पर 3 और अप्रैल में आपका 2 और आपका मई में 3 और जून 2, जुलाई 3 और अगस्त में 15 तारीख मतलब एक एक्स्ट्रा डेज। बात समझे या नहीं समझे? तो आपको अगस्त में 15 तारीख मतलब एक एक्स्ट्रा डेज। अगर आप इसको ऐड करते हो तो 1 और 1 2, ठीक है, और ये आपका 3 5 5 2 7, ये खत्म हो गया है, है ना? 7 होते ही चीजें खत्म हो जाती हैं। दोबारा शुरू करते हैं, 3 2 5, 5 और 3 8, मतलब 7 से ऊपर चला गया, 7 निकाल दिया करो तो 1 बचा और 1 और 1 2, तो कितने एक्स्ट्रा डेज हुए? 2। तो इसमें आप क्या करो, प्लस 2 डेज कर दो, तो ट्यूसडे के बाद मंडे, सॉरी ट्यूसडे के बाद वेडनेसडे, थर्सडे, तो इसका आंसर क्या है आपका? थर्सडे इसका करेक्ट आंसर है। मेरी बात समझे नहीं समझे? तो कितनी जल्दी, कितनी क्विकली आपने 8 साल आगे जाकर के किसी भी डेट का आपने डे बता दिया। देखिएगा क्या आप चमत्कार करने लग रहे हैं अब।
तो लीप ईयर का एक दिन नहीं है जो फरवरी में मतलब ज्वाइन किया।
तो किसमें 2 फरवरी कौन सा ईयर,
फरवरी का एक एक्स्ट्रा डे हो गया। लीप ईयर में तो था।
आप कौन से ईयर की बात कर रहे हैं?
मैं दो हज़ार चौबीस
24 तो एक दिन लिया है ना हमने इसका, 29 फरवरी होता है ना, तो एक दिन एक्स्ट्रा लिया है उसका हमने। 28 में तो एक्स्ट्रा डेज 0 होते हैं, 29 फरवरी है तभी तो एक दिन एक्स्ट्रा आया है, और 28 फरवरी होता तो मैं 0 एक्स्ट्रा डेज होते, 7 से पूरा भाग हो जाता है 28। समझे? क्लियर है जी? कोई डाउट तो पूछ लो, आगे बढ़े फिर। अब आप इस तरीके से कैलकुलेट कर सकते हो, कंफर्टेबल हैं इस कैलकुलेशन में, बताइए फिर आप। समझ में आया सभी बच्चों को अच्छे से? कोई डाउट किसी स्टूडेंट्स को? चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। एक सवाल आपको दे ही देता हूं। और आज 10 सितंबर है, 10 सितंबर और 2022 है, और बहुत शुभ दिन है, शनिवार है। क्लियर है जी? समझे? और बात करते हैं अब हम 2 अक्टूबर 2032 के, है ना, 32 भी कमी है, 42 के, बताओ कौन सा दिन होगा। चलिए जरा करो इस क्वेश्चन को।
हाँ जी, तो यहाँ देखते हैं हम सबसे पहले 2022 से 2042 पे जा रहे हैं, तो साफ साफ 20 साल आगे जा रहे हैं। तो 20 साल आगे जा रहे हैं तो प्लस 20, वैसे 20 लिखने का मन नहीं कर रहा है, मैं जो है यहाँ पर 6 लिखना चाह रहा हूँ, क्योंकि 7 से ऊपर वाले दिन लिखा, 7 का जो पेयर बन सकता है उसको निकाल करके हटा दिया करो, कैलकुलेशन आसान होगी। तो अगर 20 आया तो 7 दूनी 14 हटा दो, उसमें से 6 ही बचा। समझे या नहीं समझे? तो अपने कैलकुलेशन में से आप 7 के पेयर बना करके, सातों ग्रुप बना करके उसको निकाल के साइड कर दिया करो, फिर जो बच गया उसको लिखा करो। तो 20 मैं नहीं लिख रहा, ठीक है। तो क्या लिखेंगे, 6। उसके साथ साथ लीप ईयर कितना हम फेस करेंगे, तो एक तो 24 में लीप ईयर आएगा, ठीक है, और एक लीप ईयर हमारा 24 में आएगा, एक 28 हर 4 साल में आता है, और 32 में आएगा, 36 में आएगा, 40 में आएगा, ठीक है जी। तो कुल मिलाकर के 1 2 3 4 5 लीप ईयर आएंगे, तो 5 दिन और ऐड करूंगा तो 11 हो गया। 11 में से फिर 7 निकाल दूंगा मैं बाहर, तो मेरा बचेगा 4। तो सोच रहे होंगे कुछ बच्चे ध्यान नहीं दोगे तो यही सोचेंगे ऑनलाइन वाले बच्चे, ये यार 6 5 11 होता है, सर ने 4 क्यों लिखा। इसके लिए पूरी क्लास आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। तो जैसे ही 7 से ऊपर चला जाता है तो 7 का पेड़ बना करके निकाल दिया करो। तो हम अपने कैलकुलेशन को आसान कर रहे हैं यहाँ पर 4, तो 4 दिन तो इसमें आपका ऐड होगा। तो मैं सबसे पहले क्या कर रहा हूं, मैं डेट टू डेट जा रहा हूं। मैं यहां पर गया 10 सितंबर और 2042 को ही मैं गया, और उस दिन जाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, 4 दिन इसमें ऐड करना पड़ेगा। तो ये सैटरडे से क्या हो जाएगा हमारे पास में, संडे, मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे। तो ये हमारा वेडनेसडे आ गया। अब यहाँ से अपने सफ़र शुरू करते हैं 2010 सितंबर से 2 अक्टूबर तक का। तो सितंबर में कितने दिन होते हैं, 30 दिन होते हैं। तो 10 ही हो गए, कितने दिन बचे, 20 दिन। तो मैं सितंबर की बात कर रहा हूँ, सितंबर में वही वाली बात है कि 20 दिन मैं लिखूंगा नहीं, मैं लिखूंगा 6 दिन। और अक्टूबर की बात करेंगे तो अक्टूबर में हमारी गाड़ी 2 को ही रुक जाएगी, तो अक्टूबर में 2 दिन। फिर से ये 8 हो गया, लेकिन मैं क्या लिखूंगा इसको 1, क्योंकि 7 से ऊपर ये 1 चला गया। तो इसमें हमें बस प्लस 1 दिन ऐड करना है और हमारा आंसर क्या है, थर्सडे। तो देखिएगा आप 20 साल आगे जाकर के भी किसी भी तारीख की डेट बताने में सक्षम है। समझे समझे आप? क्लियर है जी? कोई डाउट है तो पूछो। क्लियर है? आगे बढ़े। अब यहां तो आपके पास में एक चीज था, क्या, एक डेट ऑलरेडी गिवन था और उस पर एक डे आपको दिया हुआ था, है ना? क्लियर है? एक डेट था और एक डे आपको गिवन था, उसी की हेल्प से आपको कहीं पर जाना था और वहां पर डेट और डे बताना था। ठीक है, अगर आपको दिया हुआ था उसको आप हेल्प ले लो और अपना आंसर कर दो। अब मेरा क्वेश्चन क्या आने वाला है, अब मेरा क्वेश्चन कुछ इस तरीके का आने वाला है।
2023 16 को सैटरडे था, तो 2015, सॉरी 15 फैब 2044 को कौन सा डे होगा? चलिए क्वेश्चन करो, हल्का सा इसमें एक लॉजिक है, इसमें बच्चे गलती कर सकते हैं, पहले इसको कर लीजिए। सामने देखिएगा आप, 23 जनवरी 2016 से आपको पंद्रह फरवरी 2024 को जाना है, तो वो तो 2024 पे आप जो डेट आपको जाने के लिए कह रहा है उस पर चले जाना, बट सबसे पहले आप डे टू डेट ही जाओगे। तो आप सबसे पहले 23 जैन और 2044 को ही पहुंचोगे, पहले तो डेट टू डेट ही पहुंचा करो। आइए पहले हम देखते हैं डे टू डेट में कि आपका 16 से 44 पर अगर आप चाह रहे हो तो आपके पास में कितने साल हो गए? 28 साल। तो 28 साल का मतलब हो गया भैया 28 दिन। तो अगर मैं 28 दिन लिख भी रहा हूं तो इसका कोई मान नहीं है। क्यों? क्योंकि सात का अगर ग्रुप बनाऊंगा तो सारा ग्रुप निकल के बाहर हो जाएगा, कुछ बचेगा नहीं, जीरो ही बचेगा। मेरी बात समझे या नहीं समझे? तो इसकी जगह पर मैं क्या लिखूंगा? जीरो। ठीक है भैया, मेरी बात समझ रहे हो? उसके बाद कितने लीप ईयर आपने है ये नहीं देखना, कितने उनतीस फरवरी क्रॉस किया ये देखना है। तो आइए 2016 में, हाँ 2016 आपका था, एक 20 था आपका, तो इस तरीके से आपके पास में 16 हो गया, आपके पास में 20 हो गया, आपके पास में 24 हो गया, 28 हो गया, 32 हो गया, अब 36 हो गया आपका, और 40 हो गया, और 44 को आप काउंट मत करना क्योंकि 44 में मैं अभी ब्रेक लगा रहा हूं जनवरी पर ही। समझे ही नहीं समझे? तो कितने हो गए लीप ईयर आपके? सात लीप ईयर हो गए। वो सात का फिर से कोई रोल नहीं है जी, वो फिर से खत्म हो गया क्योंकि सात उसको फिर उड़ा के ले गया। बात समझे ही नहीं समझे आप? ये तो अननेसेसरी आप जोड़ते बैठ, जोड़ के बैठ जाते। बात समझे या नहीं समझे? अब आइए, मुझे पता लग गया भैया कुछ भी आगे शिफ्ट नहीं होगा डेट टू डेट पे, तो पहले जो सैटरडे था अभी भी सैटरडे ही होगा। ठीक है जी, ये बात आपको समझ में आई या नहीं आई ये बता दो जरा मुझे, ये बात क्लियर है आपको? अब मेरे को जाना कहाँ है, हमें जाना कहाँ है? हमें जाना है फिफ्टीन फैब को जाना है 2044 में। तो जनवरी में आके तो फैब में जाने में दिक्कत क्या है? जनवरी में इकतीस का महीना होता है, तो कितने दिन रह गए आपके पास में? आठ दिन। मैं तो आठ को नहीं लिखूंगा, मैं तो एक को लिखूंगा। और फरवरी में पंद्रह दिन होते हैं, तो फरवरी में पंद्रह दिन होते हैं, हम पंद्रह को नहीं लेके चलेंगे, एक को लेके चलेंगे, तो दो दिन आगे बढ़ जाएगा ना। क्लियर है? समझे ही नहीं समझे? क्या चाहिए? पंद्रह फरवरी को जाना है ना आपको, तो फरवरी में कितने दिन है? पंद्रह दिन है।
ठीक है, तो आप सॉल्व करेंगे तो कितने दिन एक्स्ट्रा हो गया आपके पास में? दो। ठीक है, तो दो दिन आप ऐड करेंगे इसमें तो क्या आएगा आपके पास में? मंडे। सर इतने कम टाइम में आप सवालों करते हैं, ये तो समझा रहा हूँ तो इतने जल्दी हो रहा है, अगर पर्सनली करें तो ऐसे वर्बल ही है सवाल में पेन लगाने की भी जरूरत नहीं है। कितने स्टूडेंट का मंडे आंसर आए?
ट्वेंटी नाइन फेब तक जाना है। ट्वेंटी नाइन फेब तक जाना है।
नहीं, फरवरी में तो पंद्रह तारीख को ही रोक दिया आपको। देखो पंद्रह फरवरी, हमने उनतीस फरवरी क्रॉस ही नहीं करा। ठीक है, जितने जिस तारीख को जाते हैं उतने दिन, उस महीने को उतने दिन लेते हैं हम। ठीक है, क्लियर है जी? कोई डाउट? अब ये समझ में आपको आ गया? हाँ जी, जैसे ये सवाल देखो आप, दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को कौन सा दिन था? एक आ, आप वैसे बताइए, ये तारीख तो खैर विशेष तारीख है, ऐतिहासिक तारीख है, क्या है? गांधी जी का जन्मदिन। ठीक है, तो यह आपके पास में दो अक्टूबर, कुछ अपनी भावनाएँ प्रकट करना चाह रहा था, लेकिन रिकॉर्डेड क्लासेस हो रही हैं, ऑनलाइन हो रही हैं, यूट्यूब पर जाती हैं, तो नहीं कर पाऊँगा मैं, बाकी आप समझ ही गए। तो दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनहत्तर को हमारे पास में आ, कौन सा दिन था, वो किस शुभ दिन उनका जो है जन्म हुआ था। तो आइए अब यहाँ पर आपको इस डेट का डे निकालने के लिए आपको यहाँ पर किसी भी तरीके का कोई हेल्प नहीं दिया हुआ जो आप आगे पीछे जाकर के आप निकाल सकते हो। सीधा एक तारीख, बात समझे नहीं समझे? क्लियर है? सीधा और सीधा क्या हुआ, एक तारीख दे देगा, डेट दे देगा, आपको बता लेगा, बताओ इसमें दिन कौन सा पड़ता है। ऐसे सवालों को कैसे करोगे? फिर इतना पीछे जाना यार। आइए समझे इस चीज़ को, ये भी जल्दी कर लोगे, कोई बड़ा नहीं है, अभी पंद्रह बीस पच्चीस सेकंड में हो जाएगा। आप तो सोचोगे ये तो बड़ी कमाल की चीज़ बताने वाले हो, आप ये चीज़ पता लग गई तो हमें किसी का डेट ऑफ बर्थ बताएगा, हम वहीं खड़े खड़े बता देंगे अभी तुम इस दिन जन्म हुआ था तेरा, वो चौंक जाएगा भाई क्या बात है, पूरा calendar याद करके चल रहा है। अब वही काम कर रहे हैं हम। चलिए जरा देखिएगा, सबसे पहले आप कुछ छोटी छोटी बातों को सीखेंगे, समझेंगे, उसके बाद मैं सवाल में वापस लौट करके आऊँगा। इस सवाल को करने के लिए कुछ ज्ञान की आवश्यकता है जो मैं आपको प्रदान कर रहा हूँ। ठीक है जी, एक सप्ताह में कितने दिन होते हैं? सात दिन। तो जिस दिन calendar बना था ना, डे वन, जिस दिन calendar बना था डे वन, उस दिन को मंडे कंसीडर किया था।
ठीक है ना, क्लियर है? देखिएगा दो calendar होते हैं, एक हिंदी calendar हमारा जो चलता है सनातनों का, और एक जो है ये calendar जो हम लोग जनरली अब पूरा वर्ल्ड जिसको फॉलो करता है। ये calendar जो है काउंटिंग वाइज चलता है, गिनती के हिसाब से चलता है कि भैया ये तीस दिन इकतीस दिन और सेम डेट आ गया तो सेम चीज़ें मतलब रिपीट होंगी। एक हिंदी calendar होता है, उसके अकॉर्डिंग हमें सवाल को नहीं करना। कुछ बच्चे सवाल मुझसे पूछते हैं, हमें इसी के अकॉर्डिंग आपका सिलेबस बना हुआ है तो इसी के अकॉर्डिंग हमें सवाल करना है। ठीक है, हिंदी calendar के अंदर जो है डेट टू डेट का कोई लेना देना नहीं होता है। हिंदी calendar के अकॉर्डिंग जो है आ, जो घटना घटित हुई है उस घटना को दोबारा घटित होने के लिए सारे ग्रहों का संयोग दोबारा वैसा ही होना चाहिए। ठीक है ना, तभी जाकर के हम क्या मानते हैं इसको कि सेम चीज आ गई है। क्लियर है ना? इसलिए जन्माष्टमी जो है ना फिक्स है, वो कोई 25 दिसंबर नहीं है, चौबीस दिसंबर नहीं है, डेट टू डेट पे आएगा। वो जन्माष्टमी जो है फिक्स नहीं है, वो भी जो है ग्रहों के हिसाब से, सब चीज़ों के हिसाब से वो सिचुएशन जब दोबारा आ जाती है, जिस सिचुएशन में भगवान ने जो अवतार लिया था भगवान बन करके, वो सिचुएशन जब पूरे ग्रहों की दोबारा बैठती है अष्टमी की, तब हम जो है जन्माष्टमी मनाते हैं। तो हिंदी calendar एक अलग है, वो उसका ज्ञान हासिल ऐसे नहीं होगा दो क्लासेस में। अंग्रेजी का तो मैं दो क्लास सिखा दूँगा आपको, ठीक है ना, हिंदी का नहीं सिखा सकता मैं, ठीक है, उसके लिए तो आपको बहुत समय लगेगा। देखिएगा, बात करते हैं यहाँ पर मंडे की। तो मंडे और डे टू क्या कंसीडर कर लिया था भैया? ट्यूसडे, और डे थ्री वेडनेसडे। तो बस इतना ध्यान रखना, मंडे से शुरुआत हुआ था, और डे फोर थर्सडे, और day five Friday, day six Saturday, और डे सेवन संडे। बस ये ध्यान रखना कि calendar जब भी स्टार्ट हुआ था तो मंडे से स्टार्ट हुआ था, ठीक है। एक तारीख जो थी शुरुआत की, जब एक तारीख रखा गया था, जब इसकी नींव रखी गई थी, उस दिन मंडे को माना गया था। दूसरी बात आप ये भी समझिएगा, जब पहले सौ साल की अगर मैं काउंटिंग करूं, क्योंकि अगर मुझे अभी जो है यहाँ पर 1800 समथिंग में जाना पड़ा, तो पहले आप इस बात को समझिएगा, अगर मैं काउंटिंग करता हूँ तो पहले 100 साल की अगर मैं काउंटिंग करता हूँ तो देखते हैं 100 साल में कितने दिन एक्स्ट्रा होंगे। आपका मन तो कह रहा है कि हर साल एक दिन आगे बढ़ जाता है, तो जैसे कि सन एक में एक तारीख को मंडे था, एक जनवरी को, तो सन दो में एक जनवरी को ट्यूसडे होगा, सन थ्री में एक जनवरी को वेडनेसडे होगा। हर साल एक दिन आगे बढ़ता है, तो सौ साल में कितने आगे बढ़ेंगे? सौ साल में सौ दिन आगे बढ़ जाएँगे। इस चीज को आप मानते हैं?
लेकिन सिर्फ ये सौ दिन भी आगे नहीं बढ़ेंगे, प्लस में लीप ईयर भी इसमें है। तो आइए कितने लीप ईयर हैं इसमें, ये कैसे पता करेंगे? लीप ईयर कैसे पता करते हैं? जितने साल आप ले रहे हो ना, उस साल को आप क्या करो, चार से डिवाइड कर दो, ठीक है, चार से डिवाइड। जैसे कि आ-, आठ साल में कितने लीप ईयर होंगे, शुरुआत से अगर बात करूं तो पहला चार, चार में होगा लीप ईयर, फिर आठ में होगा, तो आठ साल में दो ही तो लीप ईयर होंगे, तो आठ डिवाइडेड बाय चार कर दोगे ना आप, तो दो लीप ईयर आ जाएंगे। शुरुआत के बीस साल में कितने लीप ईयर होंगे, तो चार चार पे, तो फिर बीस साल डिवाइडेड बाय चार करोगे तो पांच लीप ईयर हो जाएंगे। ऐसी शुरुआत के सौ साल में कितने लीप ईयर होंगे, तो चार से डिवाइड करोगे तो क्या आ जाएगा आपके पास में, पच्चीस। लेकिन पच्चीस नहीं होंगे मेरे लाल, क्योंकि सोलहवां साल आपका एक सेंचुरीज है, है ना, और सेंचुरीज में वो चार सौ से अगर डिवाइड होगा तब लीप ईयर माना जाएगा। तो जो सोलहवां साल लगा होगा वो लीप ईयर नहीं है। हम यहाँ पे सोलहवें साल को भी चार से भाग करेंगे तो वो तो होगा ही, तो इसमें एक कम कर दो, हमने गलती से एक एक्स्ट्रा ले रखा है। तो कितने लीप ईयर होंगे, चौबीस लीप ईयर होंगे। तो सौ दिन तो ये बढ़ेंगे, सौ साल में चौबीस दिन ये बढ़ेगा, तो कितने दिन बढ़ गए जी, एक सौ चौबीस दिन। अब मैं एक्स्ट्रा डेज निकाल रहा हूं तो मैं सात से भाग करूंगा ना, एक सौ चौबीस दिन लेके हम क्या करेंगे, हमें तो जो सात से ऊपर आएगा वही सात सात के ग्रुप बना के बाहर निकालेंगे। तो हम सॉल्व करते हैं, सात एकम सात पाँच चार और सतु तो उनचास, तो क्या बचा पाँच। अच्छा अब बात समझ में आई, क्या समझ में आई कि मतलब कि सौ साल में सौ साल आगे जाने का मतलब क्या है, सौ साल आगे जाने का मतलब है पांच साल, सॉरी पांच दिन आगे जाना। भाई बात समझ में आपको आई या नहीं आई, बताइए जरा, क्लियर है, कोई डाउट? तो अब बस इतना नहीं आपको करना है, बहुत आसान तरीके से इसको समझने की कोशिश भी करना है आपको। देखिएगा सौ साल में कितने दिन एक्स्ट्रा हो गए, पांच। नेक्स्ट हंड्रेड में अगर मैं बात करूं, दो सौ साल की बात करूं मैं, दो सौ साल की अगर मैं बात करूं तो पहले सौ साल में अगर पांच दिन, तो अगले सौ साल की गिनती दोबारा से नहीं करना है मुझे, वो पांच दिन होगा। तो फिर दो, पूरे दो साल में पाँच गुणा दो मतलब क्या, दस साल, और दस से लेकर के नहीं चलेंगे हम, एक्स्ट्रा डेज की बात करेंगे तो तीन दिन। मेरी बात समझे या नहीं समझे? तो दो सौ साल अगर आप आगे जा रहे हैं तो मतलब कितने दिन आगे होगा, सिर्फ तीन दिन, सिर्फ तीन दिन होगा। दो साल का मतलब क्या हुआ, तीन दिन, ठीक है। और अगर मैं तीन सौ साल की बात करूं तो तीन सौ साल हर साल पाँच दिन एक्स्ट्रा, तीन साल का मतलब पंद्रह दिन, और डिवाइडेड बाय हम सात करेंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा हमारे पास में, एक दिन। तो 300 साल अगर आप आगे जा रहे हो तो क्या होगा, आपका एक दिन आगे बढ़ेगा, ठीक है। इसी तरीके से 400 साल अगर आप आगे जाएँगे तो आप 5 साल और 400 मतलब 100 में आपका एक पाँच, तो चार में आपके पास में 20। लेकिन आप ध्यान रखिएगा 400वां इस बार लीप ईयर आ गया है, है ना, तो इसमें एक दिन एक्स्ट्रा ऐड होगा, क्योंकि 400 में सेंचुरीज है और 400 से भाग हो रहा है, तो 400 में एक लीप ईयर है। तो अब तो जी आपको क्या मिला, एक्स्ट्रा डेज जीरो मिलेगा। समझे नहीं समझे आप, क्या मतलब है? हर 400 साल के बाद calendar फिर एज इट इज 400 साल का कॉपी पेस्ट हो जाता है। समझे या नहीं समझे? तो ऐसे होता है ना, 400 साल को सेलेक्ट करा, फिर अगले 400 साल के लिए पेस्ट कर दिया, फिर अगले 4 साल के लिए कॉपी कर करके उन 4 साल का calendar शुरू के 4 साल का पेस्ट कर दिया। तो calendar ऐसे ही चलता रहा है, चलता रहेगा। समझे या नहीं समझे? क्लियर है? तो जो 400 साल का calendar बना, उस ठीक 400 साल के calendar को उठा करके अगले 400 साल के लिए पेस्ट करा है, फिर उस 400 साल के calendar आगे सेम अगले 4 साल के लिए पेस्ट करा है। मेरी बात समझे नहीं समझे? अब मैं लल्ला अगर 401 साल पे जाना है आपको, 400 साल, और फिर उसके बाद मतलब कि अगर आपसे ये तारीख मैं पूछ लूँ, आप खुद अपना कॉमन सेंस इस्तेमाल करेंगे, वो 1 जनवरी 401, तो मैं इस बात को अच्छे से जानता हूँ क्या कि सबसे पहले मैं 400 साल तक का निकालूँगा, तो 400 साल में तो मेरे पास में कुछ हाथ लगेगा नहीं, है ना? क्लियर है? क्योंकि 400 साल में calendar क्या होता है, रिपीट मारता है। तो दोबारा हम किस पर आगे हैं, दोबारा हमें ये तो वापस आपका खत्म हो जाएगा 400 साल का। जब मैं 1 जनवरी को आऊंगा तो ये वही डे होगा जो कि स्टार्टिंग पे डे पड़ा था 1 तारीख को। समझे नहीं समझे? तो इसलिए 1 जनवरी के लिए फिर दिन कौन सा है, मंडे। तो ये 1 जनवरी 401 साल में दोबारा से कहानी वहीं से शुरू होगी, तो मंडे ही होगा। समझे? अगर यही मैं आपको 800 साल 1 जनवरी पूछता तो 800 साल का कोई महत्व रह जाता क्या? वो तो 400 हटाओ, 400 हटाओ, उसके बाद दोबारा calendar शुरू होगा 800 के बाद, तो एक मंडे ही होता। अगर मैं 1200 की बात करूं, 1201 की बात करूं 1 जनवरी की, तो 1200 का तो कोई रोल ही नहीं है। तो इसी तरीके से महात्मा गांधी के जन्मदिन के लिए हमें 1800 पे पहुंचना पड़ रहा है, तो 1600 को तो हम उठा करके साइड कर देंगे, उसका कोई रोल ही नहीं है। मेरी बात समझे नहीं समझे? क्लियर है भाई, बात समझ रहे हो? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब मैं अपने सवाल पर आता हूं। आपको अगर ये कहानी आपको कुछ चीज समझ में आ गई है, देखिएगा, ये हमारे पास में अठारह सौ उनहत्तर की डेट पूछ रहा है। सबसे पहले मेरे प्यारों, इसको 400 के मल्टीपल में लेकर के आओ, तो 400 निकालते जाओ, 800, 1200, 1600 तक तो पूरा पार हो जाएगा। अब मैं इसको ऐसे देखता हूँ, 400 के मल्टीपल में मैं इसको देखता हूँ 1600, उसका कितने साल हो गए? 200, और उसके बाद कितने हो गए? 69 पूछ रहे हैं ना आपका, तो एक साल पीछे तक का निकाल लिया करो, हमेशा एक साल पीछे तक का निकलेगा। इकतीस दिसंबर अड़सठ तक का निकालो, उनहत्तर बाद में जाएँगे, उनहत्तर पे बाद में जाएँगे। जिस ईयर की बात कर रहा है उस ईयर का नहीं निकालना डायरेक्ट, उस ईयर से पहले ईयर तक का एंड तक का निकाल लेना है आपने। ऐसे करते हैं इस सवाल को। अब मेरी बात समझिएगा, 1600 कितने एक्स्ट्रा डेज देगा? हर चार साल का calendar रिपीट होता है, समझे नहीं समझे? इसका कोई रोल नहीं है 1600 का। तो जहाँ पर भी 400 का मल्टीपल आ जाए उसका कोई रोल नहीं रहता रहता तो 400 के मल्टीपल में लिखेंगे। पता लगा कैसे स्प्लिट करा? पहले 400 का मल्टीपल 1600 जा रहा है, 1600 के बाद कितना बच गया? 200, 200 के बाद कितना बच गया? उनहत्तर नहीं लिखना, एक साल पीछे अड़सठ, समझे? अभी 200 के बारे में तो ज्ञान की आपको दे चुका हूं मैं, दोबारा दो साल जाओगे तो 100 साल में पाँच दिन, तो 200 साल में हमारा तीन दिन लिखवाया है। तो मतलब कि यहाँ पर बस तीन दिन लोगे, क्यों इतना बड़ा कैलकुलेशन लेके चलोगे भैया? कोई कोड वोड याद नहीं करवा रहा हूं मैं आपको, कोई रट्टाफिकेशन नहीं, बाकी कोड ही अभी याद करवाते हैं लोग बाग, समझे नहीं समझे आप? कि आप हर महीने का दिसंबर तक के महीने का कोड याद करो, ठीक है ना? हर ईयर के अकॉर्डिंग जो है उसके अकॉर्डिंग आप सौ दो सौ का कोड याद करो, नहीं, मैं सिंपल आपको लॉजिक से क्लियर कर रहा हूँ, प्रैक्टिस कर लोगे वही सवाल कम टाइम में आ जाएगा। तो तीन दिन ही समझ में आया कहाँ से आया। अब बात करता हूं मैं अड़सठ की, मतलब पूरे अड़सठ साल और लगे ना, दो सौ के बाद भैया अड़सठ साल और बिताए ना, दो सौ अड़सठ, अड़सठ साल और लगे ना। तो अड़सठ साल की अगर मैं बात करता हूं तो डियर अड़सठ साल के अंदर सबसे पहले अड़सठ दिन तो ये रहेंगे रहेंगे, है ना? अड़सठ साल में तो अड़सठ दिन तो आगे बढ़ेंगे, प्लस में लीप ईयर कितने होंगे? तो सिक्सटी एट डिवाइडेड बाय क्या कर दो, फोर, तो चार एकम चार, चार सत्ते अट्ठाईस, तो कितने लीप ईयर होंगे आपके? सत्रह लीप ईयर होंगे ना। तो मतलब कि आपका अड़सठ दिन ये और आपका सत्रह दिन ये, तो जोड़ेंगे तो आपके पास में, वैसे तो आप एक्स्ट्रा डेज ही लेके चलते तो ज़्यादा बेटर होता है ना, तो कोई बात नहीं, आप इसको ऐड कर लो तो आपके पास में आठ सात कितना हो गया, पंद्रह, और एक सात और एक क्या हो गया, आठ। आप एक्स्ट्रा डेज की बात करें सात से, तो सात एकम सात आपके पास में एक, पाँच सात दूनी चौदह, तो कितने एक्स्ट्रा आया आपका, एक, तो प्लस यहाँ पर एक दिन आपको एक्स्ट्रा मिला इस अड़सठ सालों में, तो कितने दिन एक्स्ट्रा हो चुके हैं अभी तक हमारे पास में, चार दिन एक्स्ट्रा हो गए, हुए नहीं हुए? तो चार दिन एक्स्ट्रा होने का मतलब क्या हुआ कि आपके पास में यहाँ तक अभी हम आए, कब तक, दिसंबर तक हम आए। ये बात समझ में आपको आई या नहीं आई?
क्लियर है जी? तो कितने एक्स्ट्रा हुए हमारे पास में? हमारे पास में चार दिन यहाँ पर आ गए हैं, तो चार आया है हमारे पास में। चार का मतलब क्या होता है? चार का मतलब होता है मंडे, ठीक है। नहीं तो आप इसलिए इकट्ठा एक ही बार कर लेंगे ना, एक ही बार कर लेते हैं। चार दिन ये समझ में आया कैसे आया? क्लियर है? अड़सठ साल है, अठारह सौ उनहत्तर का मतलब क्या हुआ? सोलह सौ साल प्लस दो सौ साल प्लस अड़सठ साल, उनहत्तरवा तो पूरा नहीं हुआ ना, तो अड़सठ साल है। तो अड़सठ दिन तो अड़सठ साल के ले लिए मैंने, और लीप ईयर के मैंने इसमें ले लिए सत्रह दिन और एक्स्ट्रा, क्योंकि हर साल एक दिन आगे बढ़ता है। तो टोटल कितना बढ़ गया हमारे पास में? पिचासी, मतलब एक्स्ट्रा डेज एक हो गया, चार दिन हो गया। अब आता हूं मैं किस पे? उनहत्तर पे। तो आपको पता ही उनहत्तर पे आता हूं, तो जैन क्या देगा? तीन। फैब क्या देगा? आप उनहत्तर फैब तो दो ही देगा, और सॉरी जीरो देगा, अट्ठाईस का होता है ना। मार्च क्या देगा आपको? मार्च आपको देगा तीन, और अप्रैल क्या देगा आपको? अप्रैल आपको दो देगा, और आपको मई क्या देगा? तीन। जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर में तो दो ही दिन है ना, तो आप इसको ऐड करो, ठीक है जी। सॉल्व करेंगे अगर आप इसको, तीन तीन छः, छः दो आठ, आठ में से मैं क्या लूँगा? एक एक्स्ट्रा, एक और तीन चार, चार और दो छः, छः तीन नौ, नौ में से दो एक्स्ट्रा लूँगा, दो तीन पाँच, पाँच दो सात, तो क्या आया? दो दिन, समझे? तो प्लस दो दिन इसमें और ऐड हो जाएगा, तो छः दिन ऐड करोगे। क्लियर है? तो छठे दिन कौन सा दिन होता है बताइए? छठे दिन कौन सा दिन आपको बताया? सैटरडे बताया था ना आपको मैं, छठे दिन, तो आपका कौन सा आंसर है? सैटरडे। क्लियर है जी, बात समझे? क्लियर है? तो शनिवार को उनका जो है जन्म हुआ था। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है भाई? कोई डाउट है तो प्लीज पूछिए, अभी अभी लेता हूं, बताइए जरा एक मिनट, बताओ क्या हुआ?
फिफ्टी एट
एक साल पहले।
फिफ्टी एट को पूरा नहीं फिफ्टी एट।
हाँ, पूरा सिक्सटी एट ईयर है ना हमारे पास में। हाँ जी, तो देखेंगे तो इस तरीके से अगर आपके पास में दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को कौन सा दिन था महात्मा गांधी का जो जन्म हुआ था, ये सीधा डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाए तो कैसे करेंगे? तो इससे हमारा आंसर क्या आया जी? इससे हमारा आंसर आया सैटरडे। ठीक है, कोई डाउट है तो प्लीज पूछिए। आइए चेक करते हैं जरा इसको।
दो अक्टूबर है ना, और अट्ठारह सौ क्या है, उनहत्तर है, सैटरडे। ठीक है भैया, प्रूफ के साथ में। समझे या नहीं समझे? क्लियर है? कोई संदेह किसी को? ठीक है, बात समझ में आई नहीं है आपको? तो चलिए वापस आते हैं अपने टॉपिक पे। क्लियर है जी? कर सकते हो आप इसको? चलिए अब आप जरा इसको नोट कर लीजिए और जो डाउट आप पूछ रहे हैं उसको हम पहले क्लियर करते हैं। जब महान पुरुषों के जन्म की बात हो ही रही है तो चलिए फिर एक और निकाल लीजिए फिर, सेकंड जैन 1992। तो आप जो है ये निकालें कि ये इस दिन कौन सा दिन था। ठीक है जी, हाँ जी, सामने देखिए जरा। तो सेकंड जैन, सबसे पहले मैं इसको ब्रेक करता हूं, आप इसको 400 के मल्टीपल में देखिए क्या क्या है। 400 के मल्टीपल में 1600 के पास पहुंचेंगे, बात समझे? 400 के मल्टीपल में तो 1600 तक पहुंचेंगे। 1600 के बाद 1900 में आपको जाना है, तो 300 साल आपको यहां पर और लेना है। ठीक है, और अगर आपको यहां पर 300 साल के बाद मतलब 1900 में पहुंच गए तो आपको बानवे नहीं, आपको 91 तक जाना है। मैंने बता दिया था एक साल पीछे तक जाना है आपको। यहां तक का कैलकुलेशन करेंगे, ये कैलकुलेशन करेंगे तो सर ये तो आपको जीरो दे रहा है, क्यों 1600 हमेशा जीरो देगा। ठीक है, 300 क्या देगा, पांच या पंद्रह, एक एक्स्ट्रा डेज है। सिंपल याद हो यार, रट्टा मत मारो। हर साल, हर सौ साल का पाँच सौ पाँच दिन होता है ना, हर सौ साल का पाँच सौ ये पाँच दिन होता है ना, तो आपका तीन सौ का हो गया पंद्रह दिन और एक्स्ट्रा डेज आ गया एक, तो एक्स्ट्रा डेज एक हो गया। ठीक है, 91 की बात करते हैं तो 91 इक्या, इक्यानवे साल में इक्यानवे दिन तो जुड़ेंगे जुड़ेंगे, प्लस में लीप ईयर वाले जितने होंगे उतने दिन और जुड़ेंगे। तो लीप ईयर निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, 91 को आपको चार से डिवाइड करना पड़ेगा, तो चार दूनी आपके पास में आठ और एक, और आपके पास में चार दूनी आठ, तो आपके पास में बाईस यहाँ पर और जोड़ने पड़ेंगे। ठीक है, तो बाईस अगर आप और जोड़ते हो तो बाईस भी क्यों जोड़ते हो यार, एक्स्ट्रा डेज एक्स्ट्रा डेज ले लो, कहानी खत्म करो। तो एक्स्ट्रा डेज अगर आप सात से डिवाइड करते हैं अगर आप, तो आपके सात एकम सात, दो सात इक्कीस, तो कहानी खत्म है, यहाँ तो है ही नहीं एक्स्ट्रा डेज। ठीक है, यहाँ एक्स्ट्रा डेज कितने हैं आपके पास में, एक, तो एक आपके पास में और आ गया, तो कितने दिन हो गए, एक और एक, दो ये हो गए। अब उसके बाद आपको दो जनवरी पर आना है, तो दो दिन आगे जाएगा, अड़सठ के बाद, सॉरी इतना पुराना थोड़ी है, इक्या ये इक्यानवे, नाइन्टी वन तक का निकाला ना मैंने। अब मुझे नाइन्टी टू में दो जनवरी आना है, तो दो दिन तो आगे जोड़ना पड़ेगा मुझे, तो हो गए चार दिन। तो चौथे दिन कौन सा दिन होता है, मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, वीरवार सुबह चार बजे ब्रह्मबेला।
समझे नहीं समझे आप? क्लियर है? तो ये आपके पास में थर्सडे इसका आंसर हो गया। तो अब तो आप कॉन्फिडेंस है, अब तो आप घर में जाओगे और बोलोगे कि बताओ डेट क्या है और दिन हम बताएंगे। ठीक है जी। कौन सा? राहुल गांधी का? उनका तो calendar को भी याद नहीं है। <laughs> calendar में डिलीट मार रखा है वो। हाँ जी देखिएगा यार, कैसी कैसी चीजें रिकॉर्ड करवा देते हैं ऑनलाइन। देखो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, ठीक है, कौन सा शुभ दिन था जिस दिन हम आजाद हुए? हाँ जी सामने देखो, सामने देखिए जरा, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की बात करें हम तो इस उन्नीस सौ सैंतालीस को पहले मैं ब्रेक करूंगा और इसको ब्रेक करते हैं हम, ये सोलह सौ के नज़दीक है, उसके बाद फिर तीन सौ साल, फिर उसके बाद मैं छियालीस साल लूंगा। ठीक है, तो ये सोलह सौ का तो कोई रोल ही नहीं रहता, हमेशा ये बात मैं कहता हूँ। तीन सौ में आपको जो है एक दिन आपको मिलता है और छियालीस में तो आपको छियालीस दिन मिलेगा, और चार से अगर आप डिवाइड करेंगे चार एकम चार, चार एकम चार, ग्यारह दिन आपको और मिलेगा। तो ग्यारह दिन और मिलेगा। तो एक्स्ट्रा डेज की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर आपके पास में सात छिक बयालीस, चार दिन आपके पास में यहाँ आया और सात एकम सात, और यहाँ पर आपके पास में एक्स्ट्रा डेज कितना आया, चार, आठ। आठ का मतलब क्या हुआ, एक्स्ट्रा डेज कितना मिलेगा आपको, एक। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है जी? क्लियर है? तो दो दिन हमारे अभी तक बढ़, बढ़े हैं। अब आइए स्टार्ट करते हैं जनवरी से कहानी। तो जैन में कितने दिन मिलेंगे? तीन। फैब में कितने मिलेंगे? भैया उन्नीस सैंतालीस का फैब है तो आपको कुछ नहीं मिलेगा, लीप ईयर नहीं है ना, लीप ईयर में एक दिन मिलता है हमें फरवरी में, अदरवाइज अट्ठाईस का होता है। मार्च में तीन, अप्रैल में दो, मई में तीन, जून में, जुलाई में और अगस्त में, क्योंकि पंद्रह तारीख को जा रहे हो ना कहानी, पूरा अगस्त थोड़ी आप फेस करोगे। तो सॉल्व करते हैं, तीन और तीन छः, छः दो आठ, आठ में से एक लेके चलूंगा आगे, एक और तीन चार, चार और दो छः, छः तीन नौ, दो आगे लेके चलूंगा, दो और एक तीन। तो यहां पर प्लस में क्या हुआ, तीन दिन और हुआ, तो कितने हुए आपके पास में, फाइव डेज। तो फाइव डेज आपके पास में है। तो Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. जी शुक्रवार का दिन था, शुक्रवार का दिन ही शुक्रवार की रात्रि थी, ठीक है।
सॉरी शुक्र, हाँ फ्राइडे, बारह बज के शायद दस मिनट हो रहे थे, थर्सडे था बट वो बारह बज के पाँच दस मिनट हो चुके थे, तो फ्राइडे में लग चुका था, इसलिए जो है फ्राइडे को हम पंद्रह अगस्त मनाते हैं। वैसे तो दो हज़ार ये थर्सडे का दिन था, लेकिन वो बारह अनाउंसमेंट जो है वो बारह बजने के बाद हुई थी रात के, तो वो किस पे कंसिडर किया जाएगा हमारा, फ्राइडे में। तो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस जो है वो फ्राइडे था, शुक्रवार को जो है देश जो है आज़ाद हुआ था। समझे समझे आप? हाँ जी, देखिएगा आपके सामने एक और क्वेश्चन, ट्वेंटी थर्ड जनवरी 2016 को सैटरडे है, तो फिफ्टींथ ऑफ अगस्त 2024 को कौन सा दिन होगा? तो सबसे पहले आइए समझते हैं इसको कि आपसे क्या कह रहा है। ट्वेंटी थ्री जनवरी 2016 को सैटरडे, तो ट्वेंटी थ्री जैन 2016 को सैटरडे था, ठीक है जी। और आपसे पूछ क्या रहा है, आपसे पूछ रहा है दो हज़ार चौबीस में आपको कोई डेट दिया हुआ है पंद्रह अगस्त, और उसको कौन सा दिन होगा ये पूछ रहा है। तो सबसे पहले आप डेट टू डेट उस ईयर में जाओ जिस ईयर में आपका क्वेश्चन है। तो डेट टू डेट ही मैं जाऊंगा सबसे पहले। अगर मैं डेट टू डेट जाता हूं यहां पर, मैं तो यहां पर तेईस जनवरी को ही जाएंगे हम और दो हज़ार चौबीस में जाएंगे हम, और देखते हैं उस दिन कौन सा दिन होगा। तो सबसे पहले आप जानते हैं कि हर एक साल जैसे ही आप आगे जाते हो डेट टू डेट, तो एक दिन आपका आगे बढ़ जाता है, ठीक है। अगर आप लीप ईयर को क्रॉस करते हो, मतलब कि आप उनतीस फरवरी को क्रॉस करते हो, तो फिर दो दिन आगे बढ़ता है, ये बात आप जानते हैं। तो सबसे पहले दो हज़ार सोलह से दो हज़ार चौबीस में आठ साल है, ये बात समझ में आपको आया नहीं है? तो यहाँ पे कितने साल हैं? आठ साल आपके हैं। और आठ साल बात करता हूँ मैं लीप ईयर के, कितने लीप ईयर है? तो दो हज़ार सोलह लीप ईयर है। तो सिर्फ लीप ईयर होने से बात नहीं बनेगी, आप ये देखो क्या उस लीप ईयर में उनतीस फरवरी फेस हुआ या नहीं हुआ है। तो सोलह फरवरी को उनतीस फरवरी से होते हुए निकले हैं। तो दो हज़ार सोलह में लीप ईयर है एक, उसके बाद बीस में है दो, उसके बाद चौबीस में है। तो चौबीस में लीप ईयर होने का मतलब ये नहीं आप उसको काउंट कर लो दो हज़ार चौबीस को, क्या उनतीस फरवरी आप फेस कर रहे हो, चौबीस में अभी जनवरी पर ही हो। तो इस तरीके से आपके पास में दो ही उनतीस फरवरी को आप क्रॉस कर रहे हो। मेरे बात समझे? ऐसा नहीं है कि लीप ईयर तो आपने गिन के बैठ गए, नहीं, ऐसा नहीं करना है। मेरी बात समझे? तो दो लीप ईयर, तो हम दो दिन और इस पे एक्स्ट्रा जोड़ देंगे, क्योंकि एक दिन तो हमने ऑलरेडी सबका ले ही रखा है। लीप ईयर का एक एक दिन एक्स्ट्रा लेना है ना, तो दो लीप ईयर है तो दो दिन एक्स्ट्रा ले लेंगे। तो दस ऐड करेंगे। दस ऐड करने का मतलब क्या होता है आपका, तीन ऐड करेंगे, क्योंकि एक्स्ट्रा डेज आपका तीन ही होगा। आठ दो दस, तो इस सात से कितना ऊपर है? तीन ऊपर है, तो हम इसमें तीन दिन ऐड करेंगे। तो आप जनरली इसमें तीन दिन ऐड करोगे तो संडे, मंडे, ट्यूसडे। तो चलिए जी, यहाँ तक तो हमारा सफ़र आ चुका बड़े आसानी से कि ये जो है ट्यूसडे है, ठीक है। लेकिन मुझे तेईस जनवरी 2024 में मेरा सवाल नहीं है, मेरा सवाल है क्या 15 अगस्त 2024, तो मुझे 15 अगस्त पे जाना है अगर, तो आप खुद जनवरी में इकतीस का महीना होता है तो कितने दिन रह गए? आठ दिन, है ना, क्लियर है। तो अगर आप एक्स्ट्रा डेज की बात करें तो एक दिन फैब के अंदर, अब आप बात करते हैं फैब की, तो 24 के अंदर फैब उनतीस का होता है, तो एक्स्ट्रा डेज कितना निकल करके आएगा? एक्स्ट्रा डेज एक निकल करके आएगा। और बात करें मार्च की, तो यहाँ पर तीन और अप्रैल में आपका दो और आपका मई में तीन और जून दो, जुलाई तीन और अगस्त में पंद्रह तारीख मतलब एक एक्स्ट्रा डेज। बात समझे या नहीं समझे? तो आपको अगस्त में पंद्रह तारीख मतलब एक एक्स्ट्रा डेज। अगर आप इसको ऐड करते हो तो एक और एक दो, ठीक है, और ये आपका तीन, पाँच, पाँच दो सात, ये खत्म हो गया है, है ना। सात होते ही चीज़ें खत्म हो जाती हैं। दोबारा शुरू करते हैं, तीन दो पाँच, पाँच और तीन आठ, मतलब सात से ऊपर चला गया, सात निकाल दिया करो तो एक बचा और एक और एक दो, तो कितने एक्स्ट्रा डेज हुए? दो। तो इसमें आप क्या करो, प्लस टू डेज कर दो, तो ट्यूसडे के बाद मंडे, सॉरी ट्यूसडे के बाद वेडनेसडे, थर्सडे, तो इसका आंसर क्या है आपका? थर्सडे इसका करेक्ट आंसर है। मेरी बात समझे नहीं समझे? तो कितनी जल्दी, कितनी क्विकली आपने आठ साल आगे जाकर के किसी भी डेट का आपने डे बता दिया। देखिएगा क्या आप चमत्कार करने लग रहे हैं अब।
एक तो लीप ईयर का एक दिन नहीं है तो फरवरी में किया।
तो किसमें दो फरवरी कौन सा ईयर,
हो गया। लीप ईयर में तो था।
आप कौन से ईयर की बात कर रहे हैं?
मैं दो हज़ार चौबीस।
चौबीस तो एक दिन लिया है ना हमने इसका, उनतीस फरवरी होता है ना तो एक दिन एक्स्ट्रा लिया है उसका हमने। अट्ठाईस में तो एक्स्ट्रा डेज जीरो होते हैं, उनतीस फरवरी है तभी तो एक दिन एक्स्ट्रा आया है, और अट्ठाईस फरवरी होता तो मैं जीरो एक्स्ट्रा डेज होते, सात से पूरा भाग हो जाता है अट्ठाईस। समझे? क्लियर है जी? कोई डाउट तो पूछ लो, आगे बढ़े फिर। अब आप इस तरीके से कैलकुलेट कर सकते हो, कंफर्टेबल हैं इस कैलकुलेशन में, बताइए फिर आप। समझ में आया सभी बच्चों को अच्छे से? कोई डाउट किसी स्टूडेंट्स को? चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। एक सवाल आपको दे ही देता हूं। और आज दस सितंबर है, टेन सितंबर और दो हज़ार बाईस है, और बहुत शुभ दिन है, शनिवार है। क्लियर है जी, समझे? और बात करते हैं अब हम दो अक्टूबर 2032 के, है ना, बत्तीस भी कमी है, बयालीस के। बताओ कौन सा दिन होगा। चलिए जरा करो इस क्वेश्चन को। हाँ जी, तो यहाँ देखते हैं हम सबसे पहले 2022 से 2042 पे जा रहे हैं, तो साफ साफ 20 साल आगे जा रहे हैं। तो 20 साल आगे जा रहे हैं तो प्लस 20, वैसे 20 लिखने का मन नहीं कर रहा है, मैं जो है यहाँ पर 6 लिखना चाह रहा हूँ, क्योंकि 7 से ऊपर वाले दिन लिखा, 7 का जो पेयर बन सकता है उसको निकाल करके हटा दिया करो, कैलकुलेशन आसान होगी। तो अगर 20 आया तो सात दूनी चौदह हटा दो, उसमें से 6 ही बचा। समझे या नहीं समझे? तो अपनी कैलकुलेशन में से आप सात के पेयर बना करके, सातों ग्रुप बना करके उसको निकाल के साइड कर दिया करो, फिर जो बच गया उसको लिखा करो। तो 20 मैं नहीं लिख रहा, ठीक है। तो क्या लिखेंगे, 6। उसके साथ साथ लीप ईयर कितना हम फेस करेंगे, तो एक तो 24 में लीप ईयर आएगा, ठीक है, और एक लीप ईयर हमारा 24 में आएगा, एक 28 हर 4 साल में आता है, और 32 में आएगा, 36 में आएगा, 40 में आएगा, ठीक है जी। तो कुल मिलाकर के 1 2 3 4 5 लीप ईयर आएँगे, तो 5 दिन और ऐड करूँगा तो 11 हो गया। 11 में से फिर 7 निकाल दूँगा मैं बाहर, तो मेरा बचेगा 4। तो सोच रहे होंगे कुछ बच्चे ध्यान नहीं दोगे तो यही सोचेंगे ऑनलाइन वाले बच्चे, ये यार 6 5 11 होता है, सर ने 4 क्यों लिखा। इसके लिए पूरी क्लास आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। तो जैसे ही 7 से ऊपर चला जाता है तो 7 का पेड़ बना करके निकाल दिया करो। तो हम अपने कैलकुलेशन को आसान कर रहे हैं यहाँ पर 4, तो 4 दिन तो इसमें आपका ऐड होगा। तो मैं सबसे पहले क्या कर रहा हूं, मैं डेट टू डेट जा रहा हूं। मैं यहां पर गया 10 सितंबर और 2042 को ही मैं गया, और उस दिन जाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, 4 दिन इसमें ऐड करना पड़ेगा। तो ये सैटरडे से क्या हो जाएगा हमारे पास में, संडे, मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे। तो ये हमारा वेडनेसडे आ गया। अब यहाँ से अपने सफ़र शुरू करते हैं 2010 सितंबर से 2 अक्टूबर तक का। तो सितंबर में कितने दिन होते हैं, 30 दिन होते हैं। तो 10 ही हो गए, कितने दिन बचे, 20 दिन। तो मैं सितंबर की बात कर रहा हूँ, सितंबर में वही वाली बात है कि 20 दिन मैं लिखूँगा नहीं, मैं लिखूँगा 6 दिन। और अक्टूबर की बात करेंगे तो अक्टूबर में हमारी गाड़ी 2 को ही रुक जाएगी, तो अक्टूबर में 2 दिन। फिर से ये 8 हो गया, लेकिन मैं क्या लिखूँगा इसको 1, क्योंकि 7 से ऊपर ये 1 चला गया। तो इसमें हमें बस प्लस 1 दिन ऐड करना है और हमारा आंसर क्या है, थर्सडे। तो देखिएगा आप 20 साल आगे जाकर के भी किसी भी तारीख की डेट बताने में सक्षम है। समझे समझे आप, क्लियर है जी? कोई डाउट है तो पूछो।
क्लियर है? आगे बढ़े। अब यहाँ तो आपके पास में एक चीज था, क्या, एक डेट ऑलरेडी गिवन था और उस पर एक डे आपको दिया हुआ था, है ना? क्लियर है? एक डेट था और एक डे आपको गिवन था, उसी की हेल्प से आपको कहीं पर जाना था और वहाँ पर डेट और डे बताना था। ठीक है, अगर आपको दिया हुआ था उसको आप हेल्प ले लो और अपना आंसर कर दो। अब मेरा क्वेश्चन क्या आने वाला है, अब मेरा क्वेश्चन कुछ इस तरीके का आने वाला है। 2023 16 को सैटरडे था, तो 2015, सॉरी 15 फरवरी 2044 को कौन सा डे होगा? चलिए क्वेश्चन करो, हल्का सा इसमें एक लॉजिक है, इसमें बच्चे गलती कर सकते हैं, पहले इसको कर लीजिए। सामने देखिएगा आप, 23 जनवरी 2016 से आपको पंद्रह फरवरी 2024 को जाना है, तो वो तो 2024 पे आप जो डेट आपको जाने के लिए कह रहा है उस पर चले जाना, बट सबसे पहले आप डेट टू डेट ही जाओगे। तो आप सबसे पहले 23 जैन और 2044 को ही पहुंचोगे, पहले तो डेट टू डेट ही पहुँचा करो। आइए पहले हम देखते हैं डेट टू डेट में कि आपका 16 से 44 पर अगर आप चाह रहे हो तो आपके पास में कितने साल हो गए, 28 साल। तो 28 साल का मतलब हो गया भैया 28 दिन। तो अगर मैं 28 दिन लिख भी रहा हूं तो इसका कोई मान नहीं है। क्यों? क्योंकि सात का अगर ग्रुप बनाऊँगा तो सारा ग्रुप निकल के बाहर हो जाएगा, कुछ बचेगा नहीं, जीरो ही बचेगा। मेरी बात समझे या नहीं समझे? तो इसकी जगह पर मैं क्या लिखूँगा, जीरो। ठीक है भैया, मेरी बात समझ रहे हो? उसके बाद कितने लीप ईयर आपने है ये नहीं देखना, कितने उनतीस फरवरी क्रॉस किया ये देखना है। तो आइए 2016 में, हाँ 2016 आपका था, एक 20 था आपका, तो इस तरीके से आपके पास में 16 हो गया, आपके पास में 20 हो गया, आपके पास में 24 हो गया, 28 हो गया, 32 हो गया, अब 36 हो गया आपका, और 40 हो गया, और 44 को आप काउंट मत करना क्योंकि 44 में मैं अभी ब्रेक लगा रहा हूं जनवरी पर ही। समझे ही नहीं समझे? तो कितने हो गए लीप ईयर आपके? सात लीप ईयर हो गए। वो सात का फिर से कोई रोल नहीं है जी, वो फिर से खत्म हो गया क्योंकि सात उसको फिर उड़ा के ले गया। बात समझे ही नहीं समझे आप? ये तो अननेसेसरी आप जोड़ते बैठ, जोड़ के बैठ जाते। बात समझे या नहीं समझे? अब आइए, मुझे पता लग गया भैया कुछ भी आगे शिफ्ट नहीं होगा डेट टू डेट पे, तो पहले जो सैटरडे था अभी भी सैटरडे ही होगा।
ठीक है जी, ये बात आपको समझ में आई या नहीं आई, ये बता दो जरा मुझे। ये बात क्लियर है आपको? अब मेरे को जाना कहाँ है, हमें जाना कहाँ है, हमें जाना है फिफ्टीन फैब को जाना है दो हज़ार चौवालीस में। तो जनवरी में आ गए तो फैब में जाने में दिक्कत क्या है? जनवरी में इकतीस का महीना होता है तो कितने दिन रह गए आपके पास में? आठ दिन। मैं तो आठ को नहीं लिखूंगा, मैं तो एक को लिखूंगा। और फरवरी में पंद्रह दिन होते हैं, तो फरवरी में पंद्रह दिन होते हैं, हम पंद्रह को नहीं लेके चलेंगे, एक को लेके चलेंगे, तो दो दिन आगे बढ़ जाएगा ना। क्लियर है? समझे ही नहीं समझे? क्या चाहिए? पंद्रह फरवरी को जाना है ना आपको, तो फरवरी में कितने दिन है? पंद्रह दिन है।
एक ही एक्स्ट्रा
ठीक है, तो आप सॉल्व करेंगे तो कितने दिन एक्स्ट्रा हो गया आपके पास में? दो। ठीक है, तो दो दिन आप ऐड करेंगे इसमें तो क्या आएगा आपके पास में? मंडे। सर इतने कम टाइम में आप सवालों कर सकते, ये तो समझा रहा हूँ तो इतने जल्दी हो रहा है, अगर पर्सनली करें तो ऐसे वर्बल ही है सवाल में पेन लगाने की भी जरूरत नहीं है। कितने स्टूडेंट का मंडे आंसर आए?
ट्वेंटी नाइन फेब तक जाना है। ट्वेंटी नाइन फेब तक जाना है।
नहीं, फरवरी में तो पंद्रह तारीख को ही रोक दिया आपको। देखो पंद्रह फरवरी, हमने उनतीस फरवरी क्रॉस ही नहीं करा। ठीक है, जितने जिस तारीख को जाते हैं उतने दिन, उस महीने को उतने दिन लेते हैं हम। ठीक है, क्लियर है जी? कोई डाउट? अब ये समझ में आपको आ गया? हाँ जी, जैसे ये सवाल देखो आप, दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को कौन सा दिन था? एक आ, आप वैसे बताइए, ये तारीख तो खैर विशेष तारीख है, ऐतिहासिक तारीख है, क्या है? गांधी जी का जन्मदिन। ठीक है, तो ये आपके पास में दो अक्टूबर, कुछ अपने भावनाएं प्रकट करना चाह रहा था, लेकिन रिकॉर्डेड क्लासेस हो रही हैं, ऑनलाइन हो रही हैं, यूट्यूब पे जाती हैं, तो वो नहीं कर पाऊंगा मैं, बाकी आप समझ ही गए। तो दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनहत्तर को हमारे पास में आ, कौन सा दिन था, वो किस शुभ दिन उनका जो है जन्म हुआ था। तो आइए अब यहाँ पर आपको इस डेट का डे निकालने के लिए आपको यहाँ पर किसी भी तरीके का कोई हेल्प नहीं दिया हुआ जो आप आगे पीछे जाकर के आप निकाल सकते हो। सीधा एक तारीख, बात समझे नहीं समझे? क्लियर है? सीधा और सीधा क्या हुआ, एक तारीख दे देगा, डेट दे देगा, आपको बता लेगा, बताओ इसमें दिन कौन सा पड़ता है। ऐसे सवालों को कैसे करोगे?
फिर इतना पीछे जाना यार। आइए समझें इस चीज़ को, ये भी जल्दी कर लोगे, कोई बड़ा नहीं है, अभी पंद्रह बीस पच्चीस सेकंड में हो जाएगा। आप तो सोचोगे ये तो बड़ी कमाल की चीज़ बताने वाले हो, आप ये चीज़ पता लग गई तो हमें किसी का डेट ऑफ बर्थ बताएगा, हम वहीं खड़े खड़े बता देंगे अभी तुम इस दिन जन्म हुआ था तेरा, वो चौंक जाएगा भाई क्या बात है, पूरा calendar याद करके चल रहा है। अब वही काम कर रहे हैं हम। चलिए जरा देखिएगा, सबसे पहले आप कुछ छोटी छोटी बातों को सीखेंगे, समझेंगे, उसके बाद मैं सवाल में वापस लौट करके आऊँगा। इस सवाल को करने के लिए कुछ ज्ञान की आवश्यकता है जो मैं आपको प्रदान कर रहा हूँ, ठीक है जी। एक सप्ताह में कितने दिन होते हैं? सात दिन। तो जिस दिन calendar बना था ना, डे वन, जिस दिन calendar बना था डे वन, उस दिन को मंडे कंसीडर किया था, ठीक है ना, क्लियर है। देखिएगा दो calendar होते हैं, एक हिंदी calendar हमारा जो चलता है सनातनों का, और एक जो है ये calendar जो हम लोग जनरली अब पूरा वर्ल्ड जिसको फॉलो करता है। ये calendar जो है काउंटिंग वाइज चलता है, गिनती के हिसाब से चलता है कि भैया ये तीस दिन इकतीस दिन और सेम डेट आ गया तो सेम चीज़ें मतलब रिपीट होंगी। एक हिंदी calendar होता है, उसके अकॉर्डिंग हमें सवाल को नहीं करना। कुछ बच्चे सवाल मुझसे पूछते हैं, हमें इसी के अकॉर्डिंग आपका सिलेबस बना हुआ है तो इसी के अकॉर्डिंग हमें सवाल करना है, ठीक है। हिंदी calendar के अंदर जो है डेट टू डेट का कोई लेना देना नहीं होता है। हिंदी calendar के अकॉर्डिंग जो है आ, जो घटना घटित हुई है उस घटना को दोबारा घटित होने के लिए सारे ग्रहों का संयोग दोबारा वैसा ही होना चाहिए, ठीक है ना। तभी जाकर के हम क्या मानते हैं इसको कि सेम चीज आ गई है, क्लियर है ना। इसलिए जन्माष्टमी जो है ना फिक्स है, वो कोई पच्चीस दिसंबर नहीं है, चौबीस दिसंबर नहीं है, डेट टू डेट पे आएगा। वो जन्माष्टमी जो है फिक्स नहीं है, वो भी जो है ग्रहों के हिसाब से, सब चीज़ों के हिसाब से वो सिचुएशन जब दोबारा आ जाती है, जिस सिचुएशन में भगवान ने जो अवतार लिया था भगवान बन करके, वो सिचुएशन जब पूरे ग्रहों के दोबारा बैठती है अष्टमी की, तब हम जो है जन्माष्टमी मनाते हैं। तो हिंदी calendar एक अलग है, वो उसका ज्ञान हासिल ऐसे नहीं होगा दो क्लासेस में। अंग्रेजी का तो मैं दो क्लास सिखा दूँगा आपको, ठीक है ना, हिंदी का नहीं सिखा सकता मैं, ठीक है, उसके लिए तो आपको बहुत समय लगेगा। देखिएगा, बात करते हैं यहाँ पर मंडे की। तो मंडे और डे टू क्या कंसीडर कर लिया था भैया? ट्यूसडे, और डे थ्री वेडनेसडे। तो बस इतना ध्यान रखना, मंडे से शुरुआत हुआ था, और डे फोर थर्सडे, और डे फाइव Friday, day six Saturday और डे सेवन संडे। बस ये ध्यान रखना कि calendar जब भी स्टार्ट हुआ था तो मंडे से स्टार्ट हुआ था, ठीक है। एक तारीख जो थी शुरुआत की, जब एक तारीख रखा गया था, जब इसकी नींव रखी गई थी, उस दिन मंडे को माना गया था। दूसरी बात आप ये भी समझिएगा, जब पहले सौ साल की अगर मैं काउंटिंग करूँ, क्योंकि अगर मुझे अभी जो है यहाँ पर 1800 समथिंग में जाना पड़ा, तो पहले आप इस बात को समझिएगा, अगर मैं काउंटिंग करता हूँ तो पहले 100 साल की अगर मैं काउंटिंग करता हूँ तो देखते हैं 100 साल में कितने दिन एक्स्ट्रा होंगे। आपका मन तो कह रहा है कि हर साल एक दिन आगे बढ़ जाता है, तो जैसे कि सन एक में एक तारीख को मंडे था, एक जनवरी को, तो सन दो में एक जनवरी को ट्यूसडे होगा, सन थ्री में एक जनवरी को वेडनेसडे होगा। हर साल एक दिन आगे बढ़ता है, तो सौ साल में कितने आगे बढ़ेंगे? सौ साल में सौ दिन आगे बढ़ जाएँगे। इस चीज को आप मानते हैं? लेकिन सिर्फ ये सौ दिन भी आगे नहीं बढ़ेंगे, प्लस में लीप ईयर भी इसमें है। तो आइए कितने लीप ईयर हैं इसमें, ये कैसे पता करेंगे? लीप ईयर कैसे पता करते हैं? जितने साल आप ले रहे हो ना, उस साल को आप क्या करो, चार से डिवाइड कर दो, ठीक है। चार से डिवाइड, जैसे कि आठ साल में कितने लीप ईयर होंगे, शुरुआत से अगर बात करूँ तो पहला चार, चार में होगा लीप ईयर, फिर आठ में होगा, तो आठ साल में दो ही तो लीप ईयर होंगे, तो आठ डिवाइडेड बाय चार कर दोगे ना आप, तो दो लीप ईयर आ जाएँगे। शुरुआत के बीस साल में कितने लीप ईयर होंगे, तो चार चार पे, तो फिर बीस साल डिवाइडेड बाय चार करोगे तो पाँच लीप ईयर हो जाएँगे। ऐसी शुरुआत के सौ साल में कितने लीप ईयर होंगे, तो चार से डिवाइड करोगे तो क्या आ जाएगा आपके पास में, पच्चीस। लेकिन पच्चीस नहीं होंगे मेरे लाल, क्योंकि सोलहवां साल आपका एक सेंचुरीज है, है ना, और सेंचुरीज में वो चार सौ से अगर डिवाइड होगा तब लीप ईयर माना जाएगा। तो जो सोलहवां साल लगा होगा वो लीप ईयर नहीं है। हम यहाँ पे सोलहवें साल को भी चार से भाग करेंगे तो वो तो होगा ही, तो इसमें एक कम कर दो, हमने गलती से एक एक्स्ट्रा ले रखा है। तो कितने लीप ईयर होंगे, चौबीस लीप ईयर होंगे। तो सौ दिन तो ये बढ़ेंगे, सौ साल में चौबीस दिन ये बढ़ेगा, तो कितने दिन बढ़ गए जी, एक सौ चौबीस दिन। अब मैं एक्स्ट्रा डेज निकाल रहा हूं तो मैं सात से भाग करूँगा ना, एक सौ चौबीस दिन लेके हम क्या करेंगे, हमें तो जो सात से ऊपर आएगा वही सात सात के ग्रुप बना के बाहर निकालेंगे। तो हम सॉल्व करते हैं, सात एकम सात पाँच चार और सतु तो उनचास, तो क्या बचा पाँच। अच्छा अब बात समझ में आई, क्या समझ में आई कि मतलब कि सौ साल में सौ साल आगे जाने का मतलब क्या है, सौ साल आगे जाने का मतलब है पांच साल, सॉरी पांच दिन आगे जाना। भाई बात समझ में आपको आई या नहीं आई बताइए जरा, क्लियर है, कोई डाउट? तो अब बस इतना नहीं आपको करना है, बहुत आसान तरीके से इसको समझने की कोशिश भी करना है आपको। देखिएगा सौ साल में कितने दिन एक्स्ट्रा हो गए? पाँच। नेक्स्ट हंड्रेड में अगर मैं बात करूँ, दो सौ साल की बात करूँ मैं, दो सौ साल की अगर मैं बात करूँ तो पहले सौ साल में अगर पाँच दिन तो अगले सौ साल की गिनती दोबारा से नहीं करना है मुझे, वो पाँच दिन होगा। तो फिर दो, पूरे दो साल में पाँच गुणा दो मतलब क्या, दस साल, और दस से लेकर के नहीं चलेंगे हम, एक्स्ट्रा डेज की बात करेंगे तो तीन दिन। मेरी बात समझे या नहीं समझे? तो दो सौ साल अगर आप आगे जा रहे हैं तो मतलब कितने दिन आगे होगा? सिर्फ तीन दिन, सिर्फ तीन दिन होगा। दो साल का मतलब क्या हुआ? तीन दिन, ठीक है। और अगर मैं तीन सौ साल की बात करूँ तो तीन सौ साल हर साल पाँच दिन एक्स्ट्रा, तीन साल का मतलब पंद्रह दिन, और डिवाइडेड बाय हम सात करेंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा हमारे पास में एक दिन। तो तीन सौ साल अगर आप आगे जा रहे हो तो क्या होगा, आपका एक दिन आगे बढ़ेगा, ठीक है। इसी तरीके से चार सौ साल अगर आप आगे जाएँगे तो आप पाँच साल और चार सौ मतलब सौ में आपका एक पाँच सौ, चार में आपके पास में बीस, लेकिन आप ध्यान रखिएगा चार सौवां इस बार लीप ईयर आ गया है, है ना, तो इसमें एक दिन एक्स्ट्रा ऐड होगा, क्योंकि चार सौ में सेंचुरीज है और चार सौ से भाग हो रहा है, तो चार सौ में एक लीप ईयर है। तो अब तो जी आपको क्या मिला, एक्स्ट्रा डेज जीरो मिलेगा। समझे नहीं समझे आप क्या मतलब है? हर 400 साल के बाद calendar फिर एज इट इज 400 साल का कॉपी पेस्ट हो जाता है। समझे या नहीं समझे? तो ऐसे होता है ना, 400 साल को सेलेक्ट करा, फिर अगले 400 साल के लिए पेस्ट कर दिया, फिर अगले चार साल के लिए कॉपी कर करके उन चार साल का calendar शुरू के चार साल का पेस्ट कर दिया। तो calendar ऐसे ही चलता रहा है, चलता रहेगा। समझे या नहीं समझे? क्लियर है? तो जो 400 साल का calendar बना, उस ठीक 400 साल के calendar को उठा करके अगले 400 साल के लिए पेस्ट करा है, फिर उस 400 साल के calendar आगे सेम अगले चार साल के लिए पेस्ट करा है। मेरी बात समझे नहीं समझे? अब मैं लल्ला अगर 401 साल पे जाना है आपको, 400 साल, और फिर उसके बाद मतलब कि अगर आपसे ये तारीख मैं पूछ लूँ, आप खुद अपना कॉमन सेंस इस्तेमाल करेंगे, वो एक जनवरी 401, तो मैं इस बात को अच्छे से जानता हूँ क्या कि सबसे पहले मैं 400 साल तक का निकालूँगा, तो 400 साल में तो मेरे पास में कुछ हाथ लगेगा नहीं, है ना? क्लियर है? क्योंकि 400 साल में calendar क्या होता है, रिपीट मारता है। तो दोबारा हम किस पर आगे हैं, दोबारा हमें ये तो वापस आपका खत्म हो जाएगा 400 साल का। जब मैं 1 जनवरी को आऊंगा तो ये वही डे होगा जो कि स्टार्टिंग पे डे पड़ा था एक तारीख को। समझे नहीं समझे? तो इसलिए एक जनवरी के लिए फिर दिन कौन सा है? मंडे। तो ये एक जनवरी 401 साल में दोबारा से कहानी वहीं से शुरू होगी तो मंडे ही होगा। समझे? अगर यही मैं आपको 800 साल एक जनवरी पूछता तो 800 साल का कोई महत्व रह जाता क्या? वो तो 400 हटाओ 400 हटाओ, उसके बाद दोबारा calendar शुरू होगा 800 के बाद, तो एक मंडे ही होता। अगर मैं 1200 की बात करूं, 1201 की बात करूं एक जनवरी की, तो 1200 का तो कोई रोल ही नहीं है। तो इसी तरीके से महात्मा गांधी के जन्मदिन के लिए हमें 1800 पे पहुंचना पड़ रहा है, तो 1600 को तो हम उठा करके साइड कर देंगे, उसका कोई रोल ही नहीं है। मेरी बात समझे नहीं समझे? क्लियर है भाई? बात समझ रहे हो? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब मैं अपने सवाल पर आता हूं। आपको अगर ये कहानी आपको कुछ चीज समझ में आ गई है, देखिएगा ये हमारे पास पे अठारह सौ उनहत्तर की डेट पूछ रहा है। सबसे पहले मेरे प्यारों इसको 400 के मल्टीपल में लेकर के आओ, तो 400 निकालते जाओ, 800, 1200, 1600 तक तो पूरा पार हो जाएगा। अब मैं इसको ऐसे देखता हूं 400 के मल्टीपल में, मैं इसको देखता हूं 1600, उसका कितने साल हो गए 200, और उसके बाद कितने हो गए 69 पूछ रहे हैं ना आपका, तो एक साल पीछे तक का निकाल लिया करो हमेशा, एक साल पीछे तक का निकलेगा। इकतीस दिसंबर अड़सठ तक का निकालो, उनहत्तर बाद में जाएंगे, उनहत्तर पे बाद में जाएंगे। जिस ईयर की बात कर रहा है उस ईयर का नहीं निकालना डायरेक्ट, उस ईयर से पहले ईयर तक का एंड तक का निकाल लेना है आपने। ऐसे करते हैं इस सवाल को। अब मेरी बात समझिएगा, 1600 कितने एक्स्ट्रा डेज देगा? हर चार साल का calendar रिपीट होता है, समझे नहीं समझे? इसका कोई रोल नहीं है 1600 का, तो जहां पर भी 400 का मल्टीपल आ जाए उसका कोई रोल नहीं रहता रहता है, तो 400 के मल्टीपल में लिखेंगे। पता लगा कैसे स्प्लिट करा? पहले 400 का मल्टीपल 1600 जा रहा है, 1600 के बाद कितना बच गया 200, 200 के बाद कितना बच गया उनहत्तर नहीं लिखना, एक साल पीछे अड़सठ, समझे? अब ये 200 के बारे में तो ज्ञान की आपको दे चुका हूं मैं, दोबारा दो साल जाओगे तो 100 साल में पांच दिन, तो 200 साल में हमारा तीन दिन लिखवाया है, तो मतलब कि यहाँ पर बस तीन दिन लोगे। क्यों इतना बड़ा कैलकुलेशन लेके चलोगे भैया? कोई कोड वोड याद नहीं करवा रहा हूं मैं आपको, कोई रट्टाफिकेशन नहीं, बाकी कोड अभी याद करवाते हैं लोग बाग, समझे नहीं समझे आप? कि आप हर महीने का दिसंबर तक के महीने का कोड याद करो, ठीक है ना, हर ईयर के अकॉर्डिंग जो है उसके अकॉर्डिंग आप सौ दो सौ का कोड याद करो, नहीं, मैं सिंपल आपको लॉजिक से क्लियर कर रहा हूँ, प्रैक्टिस कर लोगे वही सवाल कम टाइम में आ जाएगा। तो तीन दिन ही समझ में आया कहाँ से आया। अब बात करता हूं मैं अड़सठ की, मतलब पूरा अड़सठ साल और लगे ना, दो सौ के बाद भैया अड़सठ साल और बिताए ना, दो सौ अड़सठ, अड़सठ साल और लगे ना, तो अड़सठ साल की अगर मैं बात करता हूं तो डियर अड़सठ साल के अंदर सबसे पहले अड़सठ दिन तो ये रहेंगे रहेंगे, है ना।
अड़सठ साल में तो अड़सठ दिन तो आगे बढ़ेंगे, प्लस में लीप ईयर कितने होंगे? तो सिक्सटी एट डिवाइडेड बाय क्या कर दो? फोर। तो चार एकम चार चार सत्ते अट्ठाईस। तो कितने लीप ईयर होंगे आपके? सत्रह लीप ईयर होंगे ना? तो मतलब कि आपका अड़सठ दिन ये और आपका सत्रह दिन ये। तो जोड़ेंगे तो आपके पास में, वैसे तो आप एक्स्ट्रा डेज़ ही लेके चलते तो ज़्यादा बेटर होता, है ना? तो कोई बात नहीं, आप इसको ऐड कर लो तो आपके पास में आठ सात कितना हो गया? पंद्रह और एक सात और एक क्या हो गया? आठ। आप एक्स्ट्रा डेज़ की बात करें सात से तो सात एकम सात आपके पास में एक, पाँच, सात दूनी चौदह। तो कितने एक्स्ट्रा आया आपका? एक। तो प्लस यहाँ पर एक दिन आपको एक्स्ट्रा मिला इस अड़सठ सालों में। तो कितने दिन एक्स्ट्रा हो चुके अभी तक हमारे पास में? चार दिन एक्स्ट्रा हो गए। हुए नहीं हुए? तो चार दिन एक्स्ट्रा होने का मतलब क्या हुआ कि आपके पास में यहाँ तक अभी हम आए, कब तक? दिसंबर तक हम आए। ये बात समझ में आपको आई या नहीं आई? क्लियर है जी? तो कितने दिन एक्स्ट्रा हुए हमारे पास में? हमारे पास में चार दिन यहाँ पर आ गए हैं। तो चार आया है हमारे पास में। चार का मतलब क्या होता है? चार का मतलब होता है मंडे, ठीक है? नहीं तो आप इसलिए इकट्ठा एक ही बार कर लेंगे ना, एक ही बार कर लेते हैं। चार दिन ये समझ में आया कैसे आया? क्लियर है? अड़सठ साल है, अठारह सौ उनहत्तर का मतलब क्या हुआ? सोलह सौ साल प्लस दो सौ साल प्लस अड़सठ साल। उनहत्तरवा तो पूरा नहीं हुआ ना, तो अड़सठ साल है। तो अड़सठ दिन तो अड़सठ साल के ले लिए मैंने, और लीप ईयर के मैंने इसमें ले लिए सत्रह दिन और एक्स्ट्रा, क्योंकि हर साल एक दिन आगे बढ़ता है। तो टोटल कितना बढ़ गया हमारे पास में? पिचासी, मतलब एक्स्ट्रा डेज एक हो गया, चार दिन हो गया। अब आता हूं मैं किस पे? उनहत्तर पे। तो आपको पता ही उनहत्तर पे आता हूं। तो जैन क्या देगा? तीन। फैब क्या देगा? आप उनहत्तर फैब तो दो ही देगा, और सॉरी जीरो देगा। अट्ठाईस का होता है ना। मार्च क्या देगा आपको? मार्च आपको देगा तीन। और अप्रैल क्या देगा आपको? अप्रैल आपको दो देगा। और आपको मई क्या देगा? तीन। जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर में तो दो ही दिन है ना, तो आप इसको ऐड करो, ठीक है जी। सॉल्व करेंगे अगर आप इसको, तीन तीन छः, छः दो आठ, आठ में से मैं क्या लूँगा? एक एक्स्ट्रा। एक और तीन चार, चार और दो छः, छः तीन नौ, नौ में से दो एक्स्ट्रा लूँगा, दो तीन पाँच, पाँच दो सात, तो क्या आया? दो दिन, समझे? तो प्लस दो दिन इसमें और ऐड हो जाएगा, तो छः दिन ऐड करोगे। क्लियर है? तो छठे दिन कौन सा दिन होता है बताइए? छठे दिन कौन सा दिन आपको बताया? सैटरडे बताया था ना आपको मैं, छठे दिन। तो आपका कौन सा आंसर है? सैटरडे। क्लियर है जी? बात समझे? क्लियर है? तो शनिवार को उनका जो है जन्म हुआ था। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है भाई? कोई डाउट है तो प्लीज पूछिए, अभी अभी लेता हूं।
बताइए जरा एक मिनट बताओ क्या हुआ।
फिफ्टी एट
एक साल पहले
फिफ्टी एट को पूरा लेंगे फिफ्टी एट।
हाँ पूरा सिक्सटी एट ईयर है ना हमारे पास में। हाँ जी, तो देखेंगे तो इस तरीके से अगर आपके पास में दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को कौन सा दिन था महात्मा गांधी का जो जन्म हुआ था, ये सीधा डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाए तो कैसे करेंगे। तो इससे हमारा आंसर क्या आया जी, इससे हमारा आंसर आया सैटरडे। ठीक है, कोई डाउट है तो प्लीज पूछिए। आइए चेक करते हैं जरा इसको। दो अक्टूबर है ना, और अठारह सौ क्या है, उनहत्तर है, सैटरडे। ठीक है भैया, प्रूफ के साथ में, समझे या नहीं समझे, क्लियर है? कोई संदेह किसी को? ठीक है, बात समझ में आई नहीं है आपको? तो चलिए वापस आते हैं अपने टॉपिक पे। क्लियर है जी, कर सकते हो आप इसको? चलिए अब आप जरा इसको नोट कर लीजिए और जो डाउट आप पूछ रहे हैं उसको हम पहले क्लियर करते हैं। जब महान पुरुषों के जन्म की बात हो ही रही है तो चलिए फिर एक और निकाल लीजिए फिर, सेकंड जैन 1992। तो आप जो है ये निकालें कि ये इस दिन कौन सा दिन था। ठीक है जी, हाँ जी, सामने देखिए जरा। तो सेकंड जैन, सबसे पहले मैं इसको ब्रेक करता हूं, आप इसको 400 के मल्टीपल में देखिए क्या क्या है। 400 के मल्टीपल में 1600 के पास पहुंचेंगे, बात समझे, 400 के मल्टीपल में तो 1600 तक पहुंचेंगे। 1600 के बाद 1900 में आपको जाना है, तो 300 साल आपको यहां पर और लेना है। ठीक है, और अगर आपको यहां पर 300 साल के बाद मतलब 1900 में पहुंच गए तो आपको बानवे नहीं, आपको 91 तक जाना है। मैंने बता दिया था एक साल पीछे तक जाना है आपको। यहां तक का कैलकुलेशन करेंगे, ये कैलकुलेशन करेंगे तो सर ये तो आपको जीरो दे रहा है, क्यों 1600 हमेशा जीरो देगा। ठीक है, 300 क्या देगा, पांच या पंद्रह, एक एक्स्ट्रा डेज है। सिंपल याद हो यार, रट्टा मत मारो, हर साल हर सौ साल का पाँच सौ पाँच दिन होता है ना, हर सौ साल का पाँच सौ, ये पाँच दिन होता है ना, तो आपका तीन सौ का हो गया पंद्रह दिन और एक्स्ट्रा डेज आ गया एक, तो एक्स्ट्रा डेज एक हो गया, ठीक है। नाइन्टी वन की बात करते हैं तो नाइन्टी वन इक्या, इक्यानवे साल में इक्यानवे दिन तो जुड़ेंगे जुड़ेंगे, प्लस में लीप ईयर वाले जितने होंगे उतने दिन और जुड़ेंगे। तो लीप ईयर निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, नाइन्टी वन को आपको चार से डिवाइड करना पड़ेगा, तो चार दूनी आपके पास में आठ और एक, और आपके पास में चार दूनी आठ, तो आपके पास में बाईस यहाँ पर और जोड़ने पड़ेंगे, ठीक है। तो बाईस अगर आप और जोड़ते हो तो बाईस भी क्यों जोड़ते हो यार, एक्स्ट्रा डेज एक्स्ट्रा डेज ले लो, कहानी खत्म करो। तो एक्स्ट्रा डेज अगर आप सात से डिवाइड करते हैं अगर आप, तो आपके सात एकम सात, दो सात इक्कीस, तो कहानी खत्म है, यहाँ तो है ही नहीं एक्स्ट्रा डेज, ठीक है। यहाँ एक्स्ट्रा डेज कितने हैं आपके पास में, एक, तो एक आपके पास में और आ गया, तो कितने दिन हो गए, एक और एक, दो ये हो गए। अब उसके बाद आपको दो जनवरी पर आना है, तो दो दिन आगे जाएगा, अड़सठ के बाद, सॉरी इतना पुराना थोड़ी है, इक्या, ये इक्यानवे, नाइन्टी वन तक का निकाला ना मैंने। अब मुझे नाइन्टी टू में दो जनवरी आना है, तो दो दिन तो आगे जोड़ना पड़ेगा मुझे, तो हो गए चार दिन। तो चौथे दिन कौन सा दिन होता है, मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, वीरवार सुबह चार बजे ब्रह्मबेला। समझे नहीं समझे आप, क्लियर है? तो ये आपके पास में थर्सडे इसका आंसर हो गया। तो अब तो आपका कॉन्फिडेंस है, अब तो आप घर में जाओगे और बोलोगे कि बताओ डेट क्या है और दिन हम बताएँगे, ठीक है जी। कौन सा राहुल गांधी का, उनका तो calendar को भी याद नहीं है <laughs> calendar में डिलीट मार रखा है वो। हाँ जी देखिएगा यार, कैसे कैसे चीज़ें रिकॉर्ड करवा देते हैं ऑनलाइन। देखो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, ठीक है, कौन सा शुभ दिन था जिस दिन हम आज़ाद हुए? हाँ जी सामने देखो, सामने देखिए जरा, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की बात करें हम तो इस उन्नीस सौ सैंतालीस को पहले मैं ब्रेक करूँगा और इसको ब्रेक करते हैं हम, ये सोलह सौ के नज़दीक है, उसके बाद फिर तीन सौ साल, फिर उसके बाद मैं छियालीस साल लूँगा, ठीक है। तो ये सोलह सौ का तो कोई रोल ही नहीं रहता हमेशा, ये बात मैं कहता हूँ। तीन सौ में आपको जो है एक दिन आपको मिलता है और छियालीस में तो आपको छियालीस दिन मिलेगा, और चार से अगर आप डिवाइड करेंगे चार एकम चार, चार एकम चार, ग्यारह दिन आपको और मिलेगा। तो ग्यारह दिन और मिलेगा। तो एक्स्ट्रा डेज की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपके पास में सात छिक बयालीस, चार दिन आपके पास में यहाँ आया और सात एकम सात, और यहाँ पर आपके पास में एक्स्ट्रा डेज कितना आया, चार, आठ। आठ का मतलब क्या हुआ? एक्स्ट्रा डेज़ कितना मिलेगा आपको? एक। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है जी? क्लियर है? तो दो दिन हमारे अभी तक बढ़, बढ़े हैं। अब आइए स्टार्ट करते हैं जनवरी से कहानी। तो जैन में कितने दिन मिलेंगे? तीन। फैब में कितने मिलेंगे? भैया उन्नीस सैंतालीस का फैब है तो आपको कुछ नहीं मिलेगा, लीप ईयर नहीं है ना, लीप ईयर में एक दिन मिलता है हमें फरवरी में, अदरवाइज अट्ठाईस का होता है। मार्च में तीन, अप्रैल में दो, मई में तीन, जून में, जुलाई में और अगस्त में, क्योंकि पंद्रह तारीख को जा रहे हो ना कहानी, पूरा अगस्त थोड़ी आप फेस करोगे। तो सॉल्व करते हैं, तीन और तीन छः, छः दो आठ, आठ में से एक लेके चलूंगा आगे, एक और तीन चार, चार और दो छः, छः तीन नौ, दो आगे लेके चलूंगा, दो और एक तीन। तो यहाँ पर प्लस में क्या हुआ, तीन दिन और हुआ, तो कितने हुए आपके पास में? फाइव डेज। तो फाइव डेज आपके पास में है। तो Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. जी शुक्रवार का दिन था, शुक्रवार का दिन ही, शुक्रवार की रात्रि थी, ठीक है, सॉरी शुक्र, हाँ फ्राइडे, बारह बज के शायद दस मिनट हो रहे थे, थर्सडे था बट वो बारह बज के पाँच दस मिनट हो चुके थे, तो फ्राइडे में लग चुका था, इसलिए जो है फ्राइडे को हम पंद्रह अगस्त मनाते हैं। वैसे तो दो हज़ार ये थर्सडे का दिन था, लेकिन वो बारह अनाउंसमेंट जो है वो बारह बजने के बाद हुई थी रात के, तो वो किस पे कंसिडर किया जाएगा हमारा? फ्राइडे में। तो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस जो है वो फ्राइडे था, शुक्रवार को जो है देश जो है आज़ाद हुआ था। समझे समझे आप?